हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का ballast COACHING CLASSES में। ballast COACHING CLASSES की तरफ से परीक्षा बोध की एक सीरीज़ दी जा रही है। इससे पहले लास्ट ईयर भी हम लोगों ने ऐसा दिया था। तो इस सीरीज़ में हम लोग अ, hindi medium english medium दोनों देखेंगे। तो इस वीडियो में हम 10th क्लास hindi medium का साइंस टारगेट कर रहे हैं और ये जो आपकी परीक्षा बोध है वो 2023 वाले सेशन की है। तो हमारे 2023 में सारे जो 10th क्लास के पेपर हैं वो सब कितने मार्क्स के होंगे? 75 मार्क्स के, जिसमें से 30 मार्क्स के objective आएंगे। तो इस वीडियो में यही 30 मार्क्स हम क्या कर रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं, जो हमारे 30 मार्क्स के objective आएंगे। बाकी के सारे जितना आप कमेंट करोगे उस हिसाब से फिर दूसरे वीडियोस में टारगेट करेंगे। अभी तो इसमें हम ये 30 मार्क्स का ही टारगेट करेंगे। आगे हम लोग देखते हैं तो माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश वर्ष 2022-23 में से विज्ञान में से कुछ पाठ्यक्रम कम किए गए हैं, तो वो देख लेते हैं कौन-कौन से कम किए गए हैं। तो इसमें हमारा चैप्टर नंबर फिफ्थ, 14 और 16 ये तो पूरा हटा दिया गया है। नाइन्थ का हमारा 9.3 जो टॉपिक है एवोल्यूशन यानी विकास से, इससे लेकर के लास्ट तक का लगभग सारा हटा दिया है। और इलेवेंथ चैप्टर में से हमारा थोड़ा सा हटाया है कि सूर्योदय से सूर्यास्त के समय ये दोनों टाइम पे सूर्य का रंग लाल क्यों होता है, ये टॉपिक हमारा हटा दिया है। अगर हम और आगे चलेंगे तो जो भी आपको स्टडी मटेरियल चाहिए वो सारा आपको कहाँ मिलेगा, हमारे टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और आप ये वेबसाइट के ऊपर भी जा सकते हो जिसका लेआउट कुछ इस तरह से दिखेगा, इस पर भी मिल जाएगा। जैसे ही आप वेबसाइट खोलोगे तो ये डेस्कटॉप की इमेज डली हुई है, मोबाइल में थोड़ी सी अलग आएगी। ये नाइन्थ क्लास के सारे सब्जेक्ट हैं, ये टेंथ के हैं, ये एलेवेंथ के हैं और ये ट्वेल्थ क्लास के। तो ऐसे सारे सब्जेक्ट का सारा कंटेंट मिल जाएगा। अगर आप ट्वेल्थ क्लास को देखोगे तो ये, अ, सारे हैं, पर ध्यान रखना जो आपको hindi medium का चाहिए हो तो आप हिंदी के सब्जेक्ट पिक करोगे और english medium का चाहिए हो तो यही कंटेंट आपका ये नीचे इंग्लिश में दे करके रखा है, उनके ऊपर क्लिक करके और ले लोगे। पर ये कहाँ मिलेंगे आपको, वेबसाइट पे। और वेबसाइट आपको कहाँ से मिलेगी तो ये सर्च कर लेना ballast COACHING CLASSES, तो आप डायरेक्ट यहाँ पे आ जाओगे। वेबसाइट है वैसे ballast C C dot in, ठीक है। इसमें एक हमारा टारगेट है वो भी आपको दिखेगा, तो वो आप हमारा अचीव करवाने में हेल्प ज़रूर करना। और जैसे ही आप वेबसाइट पे पहुंच जाओगे तो यहाँ से अगर इस पोर्शन पे क्लिक करते हो तो आप सीधा टेलीग्राम पे आ जाओगे। ये आपका सबसे बॉटम में मिलेगा, ये फुटर है वेबसाइट का और ये हेडर है, तो सबसे नीचे आओगे तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक। हमारा यूट्यूब चैनल इस पे, अ, 10.5 के सब्सक्राइबर हैं, तो आपको इसको सब्सक्राइब कर लेना है। और ये आपकी प्लेलिस्ट है, तो यहाँ से आपको सारा कंटेंट मिलते जाएगा। तो पहला चैप्टर है हमारा रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। शुद्ध जल का पीएच मान होता है, तो शुद्ध जल का जो हमारा होता है उसका न्यूट्रल होता है, तो उसका पीएच मान कितना हो जाएगा, 7। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, लोहे में जंग लगना एक सामान्य उदाहरण है, तो लोहे में जंग लगती है ऑक्सीडेशन के कारण, पर ये किसका एग्जाम्पल है, संक्षारण का या फिर, अ, जंग लगने का कारण है। नेक्स्ट हमारा थर्ड, वे अभिक्रियाएं जिनमें ऊर्जा मुक्त होती है उन्हें हम कहते हैं। तो जिसमें हमारी ऊर्जा अंदर जाती है इसको हम लोग बोलते हैं ऊष्मा शोषी, और जिसमें बाहर आती है उसको हम क्या बोलते हैं, ऊष्मा क्षेपी। तो ऊर्जा मुक्त होने के लिए हमारा कौन सा आ जाएगा, तो इसका आ जाएगा हमारा ऊष्मा क्षेपी। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा फोर्थ, अभिक्रिया की, अभिक्रिया दर की इकाई है। तो जो अभिक्रिया है इसकी दर की इकाई क्या है, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड, क्योंकि जो हमारा अभिक्रिया होती है उसमें नीचे सबसे सेकंड आएगा और जो पर लीटर में जितने मोल की रिएक्शन हो जाती है तो ये हमारा क्या आ जाएगा, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट है पांचवा, निम्न में से कौन धीमी अभिक्रिया का उदाहरण है। तो इनमें से हमारा सबसे धीमी अभिक्रिया कौन सी है, लोहे में जंग लगना। हम जानते हैं कि बहुत टाइम तक लोहा बाहर पड़ा रहता है, फिर धीरे धीरे करके उसमें क्या होता है, जंग लगती है। छठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भौतिक परिवर्तन नहीं है। तो एलपीजी का दहन होना हमारा क्या है, भौतिक परिवर्तन नहीं है, क्योंकि जब भी किसी चीज़ को जलाया जाता है तो उसमें हमारा हीट निकलती है और ऑक्सीजन के साथ वो रिएक्शन कर लेता है, तो ये रासायनिक अभिक्रिया। सेवन्थ है, किसी रासायनिक अभिक्रिया का निर्धारण होता है जब, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, अवस्था में परिवर्तन होता है, रंग में परिवर्तन होता है और तापमान में भी परिवर्तन होता है। तो जब भी कोई केमिकल रिएक्शन होती है तो ये तीनों चीज़ें होती हैं, उसका मे बी कलर भी चेंज हो सकता है, टेम्परेचर भी चेंज हो सकता है और तापमान भी अवस्था भी बदल सकती है और साथ ही उसका मतलब हीट बाहर और अंदर भी आ जा लेती है। इसी वजह से इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है हमारा एट्थ क्वेश्चन, जल का विद्युत अपघटन एक अपघटन अभिक्रिया है। हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के निकलने में मोल का अनुपात होता है, तो इसमें मोल का अनुपात क्या होता है, टू रेशियो वन, क्योंकि जो हमारा मोल होता है तो वो होता है हमारा एच टू ओ, तो इसमें रेशियो क्या है, हाइड्रोजन हमारा दो है और ऑक्सीजन एक है, तो इसका क्या आंसर आ जाएगा, two ratio one. Ninth number का क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश में श्वेत रंग का सिल्वर क्लोराइड यानी धूसर रंग का हो जाता है, यह अभिक्रिया का उदाहरण है। तो कौन सी अभिक्रिया का है, विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण। दसवां, सोने और प्लेटिनियम को गलाने वाले अम्ल का नाम क्या है, तो ये किसके कारण जलता है, इसको हम लोग बोलते हैं एक्वारीजिया। नेक्स्ट है हमारा इलेवेंथ नंबर का क्वेश्चन, तो ये है हमारा लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है, तो इससे क्या होगा, तो ये हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है और आयरन क्लोराइड बना लेता है, क्योंकि जब भी किसी मेटल्स की हम लोग इसके साथ हाइड्रोक्लोरिक एसिड या किसी भी एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाती है पॉपिंग साउंड के साथ। नेक्स्ट है हमारा बारहवां, F E two O three plus two A L की अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो हम लोग जानते हैं जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है वो कम रिएक्टिव से क्या कर लेता है, रिएक्शन कर लेता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या बना लेगा, A L two O three और टू एफ ई अलग हो जाएगा। तो ये कौन सी अभिक्रिया है, तो ये हमारी किस तरह की अभिक्रिया है, इसमें हमारा मतलब एल्युमिनियम जो है वो फेरस को उसने क्या कर दिया, विस्थापित कर दिया। तो ऐसी रिएक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, विस्थापन अभिक्रिया बोलते हैं, यानी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डी आंसर हो जाएगा।
थर्टीन है C A O plus H two O, तो ये C A O H two बना लेता है, तो ऊष्मायुक्त अभिक्रिया है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा संयोजी अभिक्रिया भी है क्योंकि ये दोनों कंबाइंड हो गए, और साथ साथ में ऊष्मा क्षेपी भी है क्योंकि इसमें से ऊष्मा क्या होती है, बाहर निकलती है। उसके बाद में नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला हमारा श्वसन एक अभिक्रिया है, तो हम लोग जानते हैं श्वसन कैसी है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, क्योंकि हम लोग सांस लेते हैं। सांस लेने का मतलब इनहेलिंग एक्सहेलिंग नहीं है। जब हमारा ग्लूकोज होता है C six H twelve O six और ये ऑक्सीजन के साथ मिलकर के रिएक्शन कराता है तो हम लोग जानते हैं ऊष्मा निकलती है, जिसकी वजह से ही हमारे बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहता है। और जैसे ही इंसान ये रिएक्शन करना बंद कर देता है तो हम बोलते हैं शरीर ठंडा पड़ गया, क्योंकि उसमें से ऊष्मा बाहर नहीं निकलती है। नेक्स्ट हमारा सेकंड नंबर का क्वेश्चन, चूने का बुझना परिवर्तन का उदाहरण है। तो चूने का बुझना हमारा कैसा है, एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, रासायनिक यानी केमिकल। फिर नेक्स्ट है थर्ड, वे रासायनिक अभिक्रिया जिसमें प्रकाश का अवशोषण होता है कहलाती हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट है चौथा, ताप व दाब बढ़ाने से अभिक्रिया की दर जाती है, तो अभिक्रिया की दर क्या हो जाती है, ताप व दाब बढ़ाने से बढ़ जाती है। नेक्स्ट है पांचवा, अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ मिलाकर एक नया पदार्थ बनाते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें कॉम्बिनेशन रिएक्शन यानी संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट है छठवां, किसी रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण के रूप में प्रतीकात्मक निरूपण कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है, रासायनिक समीकरण कहलाता है, इसी को हम केमिकल इक्वेशन कहते हैं। नेक्स्ट है सेवन्थ, वे अभिक्रियाएं जिनमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है तो उन्हें हम क्या कहते हैं, द्विविस्थापन कहते हैं, क्योंकि दोनों क्या होते हैं, बदल जाते हैं। नेक्स्ट है वे अभिक्रियाएं जिसमें उत्पादन के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है, उन अभिक्रियाओं को कहते हैं। तो जिसमें ऊष्मा हम पहले ही पढ़ चुके बाहर निकलती है तो उसमें छेपी और अंदर जाती है तो शोषी, मतलब वो एब्जॉर्ब कर लेता है तो शोषी और बाहर निकलता है तो छेपी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऊष्मा छेपी। नाइन्थ है पॉपिंग ध्वनि से जलने वाली गैस है, तो ये कौन सी है, हाइड्रोजन गैस है। नेक्स्ट है हमारा एच टू का योग ओ टू का ह्रास अभिक्रिया कहलाती है, तो जब एच टू जुड़ता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, अपचयन, और ऑक्सीजन बाहर आता है तो उसको भी हम क्या बोलते हैं, अपचयन। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे सत्य असत्य। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, अवक्षेपण अभिक्रिया से अविलेप लवण प्राप्त होता है, तो ये हमारा क्या है, सत्य है। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया दोनों दिशाओं में होती है, तो ये भी सत्य है। जल का विद्युत अपघटन भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है, तो ये हमारा क्या है, असत्य है। बर्फ का जल में परिवर्तन होना ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है, तो ये भी हमारा क्या है, गलत है, क्योंकि बर्फ जैसी जल में बनती है तो उसमें ऊष्मा अवशोषित होती है, यानी ऊष्मा शोषी है। पांचवा हमारा फोटोग्राफी प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है, तो ये सही है। छठवां है सल्फ्यूरिक अम्ल का तनुकरण ऊष्मा शोषी अभिक्रिया है, तो ये भी हमारा क्या है, असत्य है। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा उचित संबंध जोड़ी बनाई है, यानी मैच द कॉलम. तो पहला हमारा ए जी सी एल को अगर हम लोग लाइट और हीट देते हैं तो इसमें ए जी और सी एल अलग अलग हो जाता है। तो ये हमारा किसका एग्जाम्पल है? तो ये वियोजन अभिक्रिया का है, क्योंकि दोनों क्या हो रहे हैं, अलग अलग हो रहे हैं। सी ए ओ और सी ओ टू को अगर हम लोग मिलाते हैं तो ये हमारा किसका है, जैसे एकल अभिकारक से दो उत्पाद बना लेते तो वियोजन, और दो अभिकारक से एकल उत्पाद बना लेते तो इसी को क्या बोलते हैं हम, संयोजन। नेक्स्ट है N A two S O four B A C L two को बी ए एस ओ फोर यानी बी ए इसके साथ मिल गया और एन ए इसके साथ मिल गया, तो ये क्या हो जाएगा हमारा द्विविस्थापन अभिक्रिया हो जाएगी। ठीक है, पर इधर तो हमारा द्विविस्थापन दिया ही नहीं है तो कोई सा दूसरा, हाँ ये अवक्षेपण अभिक्रिया होगी। नेक्स्ट है C H four plus two O two और C O two plus two H two O और प्लस ऊष्मा हमारी निकल करके आ रही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया हो जाएगी। और कैल्शियम कार्बोनेट यानी सी ए सी ओ थ्री को अगर हम हीट देते हैं तो जब हम हीट दे ही रहे इसके ऊपर लिखा हुआ है, तो फिर ये क्या हो जाएगी, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया हो जाएगी। उसके बाद में पांचवा क्वेश्चन है, एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला, भोजन के पाचन में किस प्रकार की अभिक्रिया होती है? तो भोजन भोजन के पाचन में कौन सी होती है, वियोजन अभिक्रिया होती है। ठीक, नेक्स्ट है उत्पाद क्या है? तो उत्पाद क्या होता है, जैसे जब हम केमिकल रिएक्शन लिखते हैं तो एक ऐसा होता है, फिर एरो लगा होता है, फिर ये होता है इधर, तो ये वाला हमारा क्या होता है उत्पाद, और इसको हम क्या बोलते हैं, अभिकारक। मतलब रिएक्शन होने के टाइम जो जो हमारे चीज़ें होती हैं उनको हम अभिकारक बोलते हैं, और फिर रिएक्शन हो जाने के बाद में जो बाद में बचता है वो हमारा क्या होता है, उत्पाद होता है। तो इसमें लिखा हुआ है ऐसे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उत्पाद कहते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन, अभिक्रिया की गति को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं? तो अभिक्रिया की गति किन किन की वजह से होती है? अभिकारकों की प्रकृति की वजह से होती है, उनकी सांद्रता यानी उनका कौन कम है कौन ज़्यादा उसकी वजह से भी, तापमान की वजह से भी होती है कि टेम्परेचर को बढ़ा दोगे तो बढ़ जाता है, और उत्प्रेरक के कारण होती है। ये उत्प्रेरक ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको हम रिएक्शन में डालते हैं तो कभी बढ़ जाती है और कभी कम हो जाती है, मतलब अलग-अलग उत्प्रेरक होते हैं, बढ़ाने के लिए अलग और कम करने के लिए अलग। नेक्स्ट है चौथा, जलीय अवस्था क्या है? तो ये क्या होता है, अभिकारक उत्पाद को जल में जब विलय किया जाता है तो उसे हम जलीय अवस्था कहते हैं। इसी को इंग्लिश में एक्वस सॉल्यूशन बोलते हैं। जब जैसे मैं कोई सा लिख रहा हूँ, जैसे मान लो एस सी एल करके और मैंने यहाँ पे एक्वस लिख दिया, तो ऐसा करके कि ये हमारा क्या है, तरल पदार्थ में ऐसा करके मतलब आ जाता है कि किसी के पीछे अगर एल लिखते तो लिक्विड, जी लिखते तो गैस, और एस लिखते तो सॉलिड, और ए क्यू लिखते तो जलीय कहलाता है। नेक्स्ट है हमारा पांचवा, ऊष्माशोषी अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो ऊष्माशोषी ये तो हम पढ़ चुके हैं, जिसमें ऊष्मा अवशोषित हो जाती है उसे हम क्या बोलते हैं, ऊष्माशोषी। छठवां है बिना बुझे चूने का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ। उसके बाद में सातवां उत्प्रेरक क्या है? तो उत्प्रेरक भी देख लो, वे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया में स्वयं भाग लिए बिना अभिक्रिया की दर को क्या कर देते, परिवर्तित कर देते, उन्हें हम क्या बोलते, उत्प्रेरक बोलते। ये मतलब अभिक्रिया में ना तो उत्पाद में होते हैं और ना ही अभिकारक में होते, बस इनको दे करके रखो तो ये क्या करते, उसकी रेट को कम ज़्यादा करते रहते। नेक्स्ट है हमारा एट्थ नंबर का, जब किसी यौगिक से ऑक्सीजन संयुक्त होती है तब यह अभिक्रिया क्या कहलाती है? तो जब हमारा ऑक्सीजन जुड़ता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उपचयन। नेक्स्ट है, दो विलयनों को मिलाने पर एक अविलेय पदार्थ बनता है, यह अभिक्रिया क्या कहलाती है? तो इसको हम क्या बोलते हैं, अवक्षेपण। नेक्स्ट है दसवां, जिस अभिक्रिया में उपचयन एवं अपचयन दोनों होते हैं तो उसे हम उपचयन अपचयन अभिक्रिया भी बोलते हैं या फिर रिडॉक्स रिएक्शन बोलते हैं या फिर उपाचयन भी बोलते हैं, ठीक है। लास्ट है हमारा लोहे पर जंग लगना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो लोहे में जंग लगना हमारा ये मतलब धीमा स्लो हो जाता है, पर क्वेश्चन है लोहे पर जंग लगना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो ये हमारी स्लो है और आ, इसको हम बोलते क्या है, संक्षारण। सेकंड चैप्टर है हमारा अम्ल, क्षारक एवं लवण। अगर आपको ऑडियो वगैरह में कुछ क्लियर आ रही हो, मतलब साफ नहीं समझ में आ रहा हो, तो आप लोग हैंड फ्री लगा करके इसको ज़रूर देखना, जिससे कि ज़्यादा बेटर हो जाएगा आपका। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, नींबू के रस की प्रकृति क्या है? तो नींबू हमारा कैसा होता है, अम्लीय होता है। एक बात ध्यान रखना, हमारी जो पीएच स्केल होती है वो ऐसी होती है और ये बीच में सेवन से ब्रेक होती है, तो ये जीरो से लगा करके कहाँ तक जाती है, फोर्टीन तक, और जीरो से सेवन तक हमारा क्या होता है, एसिड यानी अम्ल, और इधर हमारा क्या होता है, क्षार यानी बेस, और जो हमारा सेवन होता है यहाँ पे क्या होता है हमारा उदासीन। इसलिए जो हमारा पहला क्वेश्चन था पहले चैप्टर का कि जल हमारा कैसा होता है, तो वो हमने क्या लगाया था, उदासीन होता है। नेक्स्ट है हमारा सेकंड क्वेश्चन, एक घोल का पीएच मान चार है तो घोल कैसा है? तो अभी हमने पढ़ा कि सात से कम होगा तो कैसा हो जाएगा, अम्लीय हो जाएगा, तो इसका कैसा हो जाएगा, अम्लीय। क्षारीय घोल का पीएच मान क्या होता है, तो क्षारीय घोल का क्या हो जाएगा, सात से ज़्यादा, यानी pH value is greater than seven, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ए। नेक्स्ट है हमारा, यदि कोई व्यक्ति अत्यधिक भोजन करने के कारण अम्लता से पीड़ित है तो आप कौन सा उपचार सुझाएंगे? तो अम्लता का मतलब हो गया कि उसे एसिडिटी होगी, और एसिडिटी होगी तो उसे हमें क्या देना चाहिए, बेस देना चाहिए, और बेकिंग सोडा का विलयन हमारा क्या है, बेस है, जिससे वो हम इनो वगैरह आता है वो सब हमारा क्या है, बेकिंग सोडा है। नेक्स्ट हमारा, चाकू द्वारा आसानी से कौन सी धातु को काटा जा सकता है? तो चाकू द्वारा कौन सी धातु को आसानी से काटा जा सकता है, सोडियम को। छठवां, निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षारक नहीं है? तो इसमें से हमारा कौन सा एक क्षारक नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा C two H five O H, ठीक है। ये हमारा क्षारक नहीं है, ये हमारा क्या है, एल्कोहल है, ठीक। फोर्थ चैप्टर में ये आपने पढ़ा होगा। नेक्स्ट है, अपच का उपचार करने के लिए निम्नलिखित में से किस औषधि का उपयोग किया जाता है? तो इसमें से किस औषधि का यूज़ किया जाता है, अभी ऊपर हम पढ़ करके आ रहे हैं कि इनो वगैरह का यूज़ करते हैं हम, पर वो हमारा क्या है, एंटा एसिड है। नेक्स्ट है आठवां, टमाटर में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? तो टमाटर में हमारा कौन सा होता है, ऑक्सैलिक एसिड उपस्थित होता है। नेक्स्ट है हमारा नाइन्थ नंबर का, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच संभवतः क्या होता है? तो जो लाल लिटमस को नीला कर देता है तो उसका पीएच हमारा क्या हो जाएगा? एक्चुअल में ये बेस की प्रॉपर्टी है, तो हमारा एक एसिड हो गया, चार पाँच ये एसिड हो गया, तो बेस वाला क्या है? केवल दस है, क्योंकि सात से चौदह तक हमारा क्या होता है? बेस होता है। उसके बाद में लास्ट objective है हमारा, कोई विलयन अंडे के पिसे हुए कवच से अभिक्रिया करके एक गैस उत्पन्न करता है जो चूने के पानी को दूधिया कर देता है, तो इस विलयन में क्या होगा? तो इस विलयन में क्या होगा? हमारा एच सी एल होगा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, संतरे में अम्ल उपस्थित होता है, तो संतरे में कौन सा होता है? सिट्रिक अम्ल या सिट्रिक एसिड उपस्थित होता है। दूसरा क्वेश्चन है, जिनकी गंध अम्लीय या क्षारीय माध्यम में बदल जाती है उन्हें कहते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? गंधीय सूचक बोलते हैं। मतलब जैसे आपने वो सूचक पढ़े ना कि एक लिटमस होता है और फिर जो आपको सूचना देता है कि एसिड है कि बेस है, तो उनको हम क्या बोलते हैं? सूचक। तो कुछ हमारे ऑर्डर के हिसाब से भी होते हैं, यानी गंध के हिसाब से, तो इसको हम क्या बोलेंगे? गंधीय सूचक बोलेंगे। तीसरा है, जलीय विलयन में क्षारक आयन देते हैं, तो जो एसिड होते हैं वो हमारे देते हैं एच प्लस आयंस और बेस देते हैं हमारे ओ एच नेगेटिव आयंस, और क्षार को हम क्या बोलते हैं? बेस, यानी ये हमारा क्या देते हैं? ओ एच नेगेटिव आयंस। तो तीसरे का आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ओ एच नेगेटिव आयंस। चौथा हमारा ब्रंजन चूर्ण का रासायनिक सूत्र लिखिए, तो जो ब्रंजन चूर्ण होता है इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? C A O C L two. उसके बाद में नेक्स्ट हमारा पांचवा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र लिखिए, तो ये कैल्शियम सल्फाइड होता है, यानी C A S O four, ठीक है, नहीं ये calcium C A S O four और फिर इसके साथ में प्लास्टर ऑफ पेरिस में one by two H two O भी आ जाता है, ठीक। नेक्स्ट है हमारा धात्विक ऑक्साइड प्राय होती हैं, तो धात्विक ऑक्साइड हमारी कैसी होती हैं? प्राय बेसिक नेचर की होती हैं, यानी क्षारीय होती हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सेवेंथ, अधात्विक ऑक्साइड प्राय होती हैं, तो अधात्विक ऑक्साइड हमारी कैसी होती हैं? अम्लीय होती हैं। नेक्स्ट है अम्ल एवं क्षारक एक दूसरे को उदासीन करके लवण एवं का निर्माण करते हैं, तो ये लवण एवं जल का निर्माण करते हैं। सिरके में अम्ल उपस्थित होता है, तो सिरके में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक एसिड होता है। नेक्स्ट है दसवां, शाकीय पौधे नेटल के डंक में अम्ल उपस्थित होता है, तो इसमें कौन सा होता है? मैथनोइक अम्ल उपस्थित होता है। नेक्स्ट है हमारा सत्य सत्य, पहला हल्दी एक प्राकृतिक सूचक होती है, तो ये हमारा कैसा है? सत्य है। दूसरा हमारा बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र N A H C O three होता है, तो ये भी कैसा है? सत्य है। तीसरा अम्ल का पीएच मान सात से अधिक होता है, तो ये हमारा कैसा है? असत्य है, क्योंकि अम्ल का पीएच मान हमारा जीरो से कहाँ तक होता है? सात तक। उसके बाद में नेक्स्ट है वर्षा के जल का पीएच मान पाँच दशमलव छः से कम हो जाती है तो वह अम्लीय वर्षा कहलाती है, तो ये भी हमारा कैसा है? चौथा सत्य है। पांचवा हमारा प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग खिलौना, मूर्तियाँ या सजावट का सामान बनाने में होता है, तो ये हमारा कैसा है? सत्य है। छठवां हमारा C H three O H एक क्षार है, चूँकि इसमें ओ एच उपलब्ध है, तो ये हमारा कैसा है? असत्य है, क्योंकि ये हमारा कैसा है? एल्कोहल है, क्षार नहीं है, क्योंकि जब हम इसे पानी में डालते हैं तो ओ एच माइनस आयंस नहीं देता। नेक्स्ट हमारा सातवां, मैथिल ऑरेंज एवं फिनोफ्थलीन संश्लेषित अम्ल क्षार सूचक होते हैं, तो ये भी हमारा कैसा है? सत्य है। आठवां हमारा एन एच थ्री एक अम्ल है, क्योंकि इसमें एच प्लस आयंस उपलब्ध हैं, तो ये भी हमारा कैसा है? असत्य है। उसके बाद में हम लोग अगले क्वेश्चंस पर चलते हैं। तो नेक्स्ट हमारा उचित संबंध जोड़ियाँ बनाइए। पहला है हमारा सिरका, तो ये हमारा सिरका क्या होता है? एसिटिक अम्ल होता है। नेक्स्ट है सेकंड हमारा इमली, तो इसमें क्या होता है? टार्टरिक अम्ल होता है। तीसरा हमारा चींटी का डंक, तो ये हमारा क्या है? मेथनॉइक अम्ल है। चौथा है हमारा नींबू, तो इसमें क्या होता है? सिट्रिक अम्ल होता है। और पांचवा हमारा टमाटर, तो इसमें क्या होता है? ऑक्जेलिक अम्ल होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सेकंड, तो ये हम दूसरा मैच द कॉलम देख लेते हैं। तो ये हमारा प्लास्टर ऑफ पेरिस, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस हमारा क्या होता है? C A S O four dot one by two H two O. Next है हमारा जिप्सम, तो जिप्सम हमारा क्या होता है? तो ये हो जाएगा हमारा C A S O four dot two H two O. Next है हमारा ब्लीचिंग पाउडर, तो ब्लीचिंग पाउडर हमारा क्या है? C A O C L two. Next है चौथा बुझा हुआ चूना, तो हमारा कौन सा होता है? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। नेक्स्ट है हमारा सोडियम क्लोराइड, तो सोडियम क्लोराइड हमारा क्या होता है? N A C L. Next है हमारा आ, नहीं सोडियम क्लोराइड एन ए, नेक्स्ट हमारा साधारण नमक का सूत्र, तो ये भी हमारा क्या होता है? एन ए सी एल। इसमें सोडियम क्लोराइड का एच टू एवं सी एल टू बनाने में होता है, तो ये भी हमारा सही है कि सोडियम क्लोराइड हमारा क्या होता है? एच टू एवं सी एल टू बनाने में होता है। बाकी का सोडियम ही क्लोराइड को हम क्या बोलते हैं? साधारण सूत्र बोलते हैं। अगला है हमारा एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला है हमारा क्वेश्चन, नेटल एक शाकीय पादप है, इसके डंक से कौन से अम्ल का स्राव होता है? तो कौन से अम्ल का होता है? मैथनॉइक अम्ल का। दूसरा हमारा धावन सोडा कौन सा लवण है? तो ये हमारा क्षारकीय लवण होता है। तीसरा हमारा पीने के पानी को जीवाणुओं से मुक्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो ये किसका किया जाता है? ब्रंजक चूर्ण का, यानी C A O C L two का यूज़ किया जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा चौथा क्वेश्चन, क्षार क्या होता है? तो जो हमारा क्षार होता है वो हमारा क्या होता है? तो ये जल में घुलनशील क्षारक ही हमारा क्या कहलाता है? क्षार कहलाता है। पांचवा है शल्य चिकित्सा में टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने में किसका उपयोग किया जाता है? तो किसका किया जाता है? पीओपी यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस का। नेक्स्ट है हमारा छठवां, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो ये कितना होता है? सात होता है। सातवां, अम्लों के पीएच मान का परिसर क्या है? तो अम्लों के पीएच मान का परिसर क्या होता है? अगर ये सात से कम है तो हमारा क्या कहलाएगा? अम्ल कहलाएगा।
नेक्स्ट है, क्षारों के पीएच मान का परिसर क्या होता है? तो अगर क्षार हमारा सात से अधिक होता है तो हमारा क्या कहलाता है? क्षार। अम्ल एवं क्षार की अभिक्रिया से क्या बनता है? तो जब हम अम्ल और क्षार को मिला देते हैं तो इससे हमारा लवण बनता है यानी सॉल्ट, और साथ में क्या बनता है? जल बनता है। नेक्स्ट है हमारा दसवां क्वेश्चन। तो टेंथ नंबर के क्वेश्चन में अम्ल धात्विक कार्बोनेट से अभिक्रिया करके कौन सी गैस निकालता है? तो ये कौन सी निकालता है? Carbon dioxide. नेक्स्ट है हमारा प्राय तनु अम्ल कुछ धातुओं से अभिक्रिया करके कौन सी रंगीन गैस निकालती है? तो ये कौन सी निकालती है? Hydrogen gas. बारहवां अम्ल एवं क्षारकों की अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग न्यूट्रलाइजेशन यानी उदासीनीकरण कहते हैं। नेक्स्ट है अम्लीय विलयन के पीएच का मान क्या होता है? तो जितने भी हमारे अम्लीय विलयन होते हैं इनका पीएच मान क्या होता है? हमारा सात से कम होता है। इसके बाद में चलते हैं हम थर्ड चैप्टर की तरफ। थर्ड हमारा धातु एवं अधातु। इस वीडियो को आपको बार बार देखना है, बार बार मतलब थोड़ा सा गैप दे दे करके, जिससे कि ये सारे क्वेश्चंस आपको क्या हो जाए, याद हो जाए। जब भी मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ तो आपको आंसर पहले से दे देना है, पर अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी हो रहा है तो आप वीडियो की स्पीड को स्लो करके भी देख सकते हो। पर जितनी बार देखोगे उतना ज़्यादा अच्छा है। तो ऐसा नहीं कि एक ही बार में देख लिया, तीन तीन चार चार दिन का गैप दे करके देखोगे तो जब तक फिर क्या होगा, आपके दिमाग में ये सारी चीज़ें बैठ जाएंगी अच्छे से। चलो हम पहला क्वेश्चन देखते हैं थर्ड चैप्टर का। तो पहला हमारा सोने और प्लेटिनियम को गलाने वाले अम्ल का नाम क्या है? तो जो हमारा सोना होता और जो प्लेटिनियम होता उसको कौन गलाता है? Aqua regia. दूसरा, कौन सी धातु ठंडे जल के साथ तेज अभिक्रिया करती है? तो ये कौन सी करती है हमारी? पोटेशियम। ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्ड objective. तो तीसरा हमारा अत्यधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा क्रियाशील धातु कौन सी है? सोडियम। चौथा हमारा मतलब इसमें हमारी कौन सी है? सोडियम है, जो ये objective. नेक्स्ट है कौन सा अधातु का उदाहरण है? तो हमारा अधातु का उदाहरण कौन सा है? तो कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है, सल्फर भी है, मतलब आंसर क्या हो जाएगा? सभी। पांचवा हमारा ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक धातु कौन सी है? तो इसकी सबसे अच्छी चालक धातु कौन सी है? कॉपर। नेक्स्ट है द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है, तो द्रव अवस्था में हमारी कौन सी पाई जाती है? मरकरी यानी पाया, जो कि हमारा थर्मोमीटर होता है उसमें यूज़ होती है। नेक्स्ट है सातवां, सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है, तो सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु हमारी कौन सी है? सोडियम। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा गुण प्रायः धातुओं द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जाता है? तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? चमकहीनता, क्योंकि धातु में चमक होती है और चमकहीनता का मतलब क्या है? चमक ना हो, तो ये धातुओं में गुण नहीं पाया जाता। उसके बाद में नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला हमारा सोल्डर नामक मिश्र धातु का अवयव है, तो ये किसका है? पीबी और एसएन का है। दूसरा हमारा धातु सामान्यतः ताप पर तरल होती है, तो ये कौन सा होता है? पारा, जिसका सिंबल एच जी है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? मरकरी बोलते हैं। थर्ड हमारा धातु सर्वोत्तम विद्युत चालक एवं ऊष्मा चालक होती है, तो जो हमारा सिल्वर यानी चांदी होती है ये सबसे ज़्यादा विद्युत की चालक होती है। चौथा है प्रकृति में धातु स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है, तो जो प्रकृति में सोना धातु है वो कैसी है? स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है। पांचवा हमारा शुद्ध सोना कैरेट का होता है, तो जो सोना होता है वो हमारा कितने का होता है? चौबीस कैरेट का होता है, पर चौबीस कैरेट का हम लोग यूज़ नहीं करते पहनने में, ठीक है, हम लोग बाईस या तेईस कैरेट का यूज़ करते हैं, पर सोना कितने कैरेट का होता है? चौबीस कैरेट का होता है। छठवां हमारा धातुएं प्राय ऊष्मा एवं विद्युत की होती हैं, तो ये कैसी होती हैं? सुचालक। सातवां अधातुएं प्राय विद्युत की होती हैं, तो अधातुएं कैसी होती हैं? कुचालक होती हैं, जिसको हम लोग अचालक भी बोलते हैं। आठवां है का उपयोग थर्मामीटर एवं बैरोमीटर में किया जाता है, तो एक ही हमारी धातु है जो हमारी लिक्विड में होती है, उसको हम पारा या मरकरी बोलते हैं, यही हमारी थर्मामीटर या फिर बैरोमीटर में यूज़ की जाती है। नाइन्थ में हमारा भंगुरता प्राय का प्रमुख गुण है, तो भंगुरता क्या होता है? अधातुओं का प्राय गुण है। जैसे हमारे स्कूल में जो चौक यूज़ होती है उसको आप दबाओगे तो वो भंगुर हो जाती है, यानी चूरा चूरा जैसा बन जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? भंगुर। लोहे में भी जब जंग लग जाती है उसको दबाओ तो वो चूरा जैसा हो जाता है, इसीलिए उसको हम क्या बोलते हैं? भंगार या फिर भंगुर। पर लोहे में नहीं ऐसा होता है, लोहे में जंग लगने के बाद में भंगुरता उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है हमारा थर्ड, सत्य असत्य बताइए। तो पहला है हीलियम, नियॉन एवं आर्गन उत्कृष्ट गैसें हैं, तो ये हमारा कैसा है? ट्रू है। सेकंड है हमारा अधातुएं ऑक्साइड बनाती हैं जो अम्लीय या उदासीन होता है, तो ये भी कैसा है? सत्य है। तीसरा है तत्वों को धातुओं एवं अधातुओं में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता, तो असत्य है, क्योंकि जो हमारी आवर्त सारणी है उसमें हमारा धातुओं और अधातुओं में क्या किया गया है? वर्गीकृत किया गया। चौथा है रेल पटरियों को थर्मिट प्रक्रम द्वारा जोड़ा जाता है, तो सत्य है, क्योंकि जो रेल की पटरियाँ उसमें कौन सी वेल्डिंग यूज़ होती है? थर्मिट वेल्डिंग यूज़ होती है। पांचवा है एक्वारीजिया में सोने एवं प्लेटिनियम को गलाने का सामर्थ्य होता है, तो ये भी सही है, क्योंकि एक्वारीजिया में सोना और तांबा ये और प्लेटिनियम वगैरह ये हम क्या करते हैं? गला देते हैं। छठवां हमारा सोडियम अतिक्रियाशील धातु है, तो ये कैसा सत्य है, सोडियम हमारी कैसी है? अतिक्रियाशील धातु है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा मैच द कॉलम, तो इनको हमें क्या करना है? मैच करना है। ये वीडियो जो आप देख रहे हो इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा और वेबसाइट पे भी मिल जाएगा। वेबसाइट पे एक हम लोगों ने टारगेट रखा हुआ है फाइव हंड्रेड के का, तो ये टारगेट को आपको अचीव करवाने में हमारी हेल्प करनी है, ठीक है। जितना ज़्यादा वेबसाइट पे जाओगे उतना ज़्यादा ये हमारा टारगेट अचीव होगा, ये मतलब रेवेन्यू वगैरह जनरेट होगा। नेक्स्ट है हमारा उचित संबंध जोड़ियाँ बनाइए। तो पहला हमारा सबसे अधिक अभिक्रियाशील, तो सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु हमारी कौन सी होती है? इसे पोटेशियम होती है। पोटेशियम हाईली रिएक्टिव मेटल है हमारा, ठीक है। नेक्स्ट है द्रव धातु, तो द्रव धातु हमारी कौन सी है? एक ही है, एच जी मरकरी यानी पारा। सबसे कम अभिक्रियाशील धातु कौन सी है? तो सबसे कम अभिक्रियाशील कैसी है हमारी, कौन सी है? ए यू, जिसको हम लोग गोल्ड यानी सोना बोलते हैं। नेक्स्ट है द्रव अधातु, तो द्रव अधातु हमारी कौन सी है? तो जो हमारा ब्रोमीन होता है ये हमारा द्रव में होता है और अधातु है, और धातु का द्रव हमारा कौन सा होता है? पारा यानी मरकरी। नेक्स्ट हमारा पांचवा मिश्र धातु, तो मिश्र धातु हमारा कौन कौन सा है? तो जो इसमें हमारा कांसा है ये क्या है? मिश्र धातु है। छठवां हमारा सोडियम, तो सोडियम हमारा कैसा है? अति क्रियाशील धातु है। लेकिन जैसे ये पोटेशियम भी अति क्रियाशील धातु है, पर ये सबसे अधिक है, मतलब सोडियम से भी ज़्यादा क्या होती है? पोटेशियम होती है। नेक्स्ट हमारा सेवन्थ चमकदार अधातु, तो ये कौन सी है चमकदार अधातु? आयोडीन होती है। नेक्स्ट हमारा डायमंड यानी हीरा, तो ये हमारा कैसा है? कार्बन का एक अपरूप होता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? डायमंड या हीरा। नेक्स्ट है आयोडीन अधातु तत्व है, तो आयोडीन हमारा कैसा है? एक चमकीला अधातु तत्व है। उसके बाद में नेक्स्ट है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला है किस धातु का दहन आसानी से होता है? तो जो हमारा मैग्नीशियम है ये आसानी से जल जाता है। वो मैग्नीशियम के रिबन का एक क्वेश्चन आता है कि अगर आप उसको जलाओ तो ऐसे साफ क्यों किया जाता है? क्योंकि उसमें चमक बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कौन सी धातुएं भाप के साथ अभिक्रिया नहीं करती हैं? तो कौन सा नहीं करती हैं? सीसा हो गया, कॉपर हो गया, चांदी हो गया, सोना हो गया। इसीलिए इनको हम क्या करते हैं? आभूषण बनाते हैं ताकि आसानी से इनकी शाइनिंग वगैरह ख़त्म ना हो जाए। तीसरा है क्या सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है? तो जो हमारा सोडियम होता है उसको हम लोग चाकू से काट सकते हैं, तो इसका आंसर आएगा हाँ, सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है। चौथा क्वेश्चन है ध्वनिक या सोने रस किसे कहते हैं? तो जिनमें ध्वनि उत्पन्न होती है उन्हें हम ध्वनिक या सोने रस कहते हैं, और जो हमारी धातुएं होती हैं उनमें एक गुण होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? ध्वनिक का गुण। नेक्स्ट है तन्यता क्या होता है? तो अगर हम लोग किसी वस्तु को खींचते हैं और वो पतले पतले तारों में बदल जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? तन्यता। और ये गुण प्रायः किन में पाया जाता है? धातुओं में। छठवां है दो से दो, दो या दो से अधिक धातुओं के सामांगी मिश्रण को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग अलॉय या फिर हिंदी में मिश्र धातु कहते हैं। नेक्स्ट है पारे की मिश्र धातु क्या कहलाती है? तो जो हमारा पारा है उसकी मिश्र धातु क्या कहलाती है? अमलगम कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा आठवां, जब कोई तत्व प्रकृति में विभिन्न रूपों में पाया जाता है तो इस गुण को क्या कहते हैं? तो इसको हम क्या कहते हैं? अपरूपता कहते हैं, इंग्लिश में इसको एलोट्रॉप्स कहते हैं। नेक्स्ट है एट्थ, कौन सी धातु आसानी से संक्षारित नहीं होती है? तो जो सबसे कम अभिक्रिया करेगी धातु वही आसानी से संक्षारित नहीं होगी, उसी में आसानी से जंगने लगेगी, उसी की चमक ज़्यादा टाइम तक बनी रहेगी, इसीलिए उसका यूज़ हम लोग आभूषणों में करते हैं, तो वो हमारा क्या है? सोना।
नेक्स्ट है दसवां, जो धातुएं कठोर सतह से टकराने पर ध्वनि उत्पन्न करती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तो उन्हें हम लोग सोनेरस या फिर रिंगिंग या फिर ध्वनिक कहते हैं, क्योंकि इनमें क्या होती है, ध्वनि ज़्यादा उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट चैप्टर है हमारा फोर्थ नंबर का, जो है हमारा कार्बन एवं उसके यौगिक। वैसे कार्बन एवं उसके यौगिक इस चैप्टर को आ, मतलब ऑब्जेक्टिव नहीं आने हैं इसमें से, फिर भी एक बार हम लोग देख लेते हैं कार्बन एवं उसके यौगिक को। पहला क्वेश्चन है हमारा, कार्बन का परमाणु क्रमांक क्या है? तो कार्बन का परमाणु क्रमांक क्या होता है? छः। दूसरा है हाइड्रोकार्बन का उदाहरण है, तो हाइड्रोकार्बन का मतलब क्या है? जो हाइड्रोजन और कार्बन से मिल जाएंगे उनको हम लोग क्या बोलते हैं? हाइड्रोकार्बन। तो मीथेन भी होता है, एथेन भी होता है, एथीन भी होता है, यानी आंसर क्या आ जाएगा? उपर्युक्त सभी। तीसरा है एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम में अनुलग्न है। अनुलग्न का मतलब जिसको हम पीछे लगा देते हैं, तो इसका क्या होता है? ऑल लगा देते हैं, पीछे जो भी हमारा होता है उसमें ओ एल करके नॉमेनक्लेचर में जोड़ देते हैं। जैसे मीथेन है तो इसका नाम क्या हो जाएगा? मीथनॉल। ईथेन है तो क्या हो जाएगा? इथेनॉल। अगर आईयूपीएसी नाम देखना है अल्कोहल का तो। चौथा क्वेश्चन है हमारा, एल्किल मूलक को प्रदर्शित करते हैं, तो जो हमारे एल्किल होते हैं इसको हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं? तो इसको हम आर से करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, तो इसमें हमारा क्या होगा? तो जिसका सूत्र है तो इसमें हमारे सहसंयोजक बंध कितने होंगे? सात होंगे। नेक्स्ट है हमारा ब्यूटेनॉन चतुर्कार्बन यौगिक है जिसका प्राकृतिक समूह होगा, तो इसका आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कीटोन। साथ में हमारा खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो जाती है तो इसका क्या मतलब है? तो इसका ये मतलब है कि ईंधन पूरी तरह से जला नहीं है, जिस वजह से वो क्या है, कार्बन उसमें आकर के चिपक गया है। नेक्स्ट है हमारा आठवां, वायुमंडल में कार्बन निम्न रूप में से उपस्थित होता है, तो वायुमंडल में किसमें? अल्प मात्रा में कार्बन मोनोऑक्साइड एवं कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थित होता है। नाइन्थ है हमारा एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, तो इसमें क्या है? तो इसका आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सात संयोजी आबंध है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ जो चैप्टर है वो तो हमारा पूरा हटा दिया गया है, तो अगला जो हम लोग चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो हमारा सिक्स है, जो कि हमारा क्या है, लाइफ प्रोसेस या फिर इसी को हम लोग जैव प्रक्रम बोलते हैं। यहाँ से हमारा बायोलॉजी स्टार्ट हो जाती है सिक्स्थ चैप्टर से। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, परजीवी, मृतजीवी, सहजीवी एवं कीटभक्षी पौधे को सामान्य रूप से क्या कहेंगे? तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? परपोषी कहते हैं। नेक्स्ट है उसके बाद में सेकंड, प्रकाश संश्लेषण क्रिया की दर सबसे अधिक किस प्रकाश में होती है? तो सबसे अधिक किस में होती है? लाल प्रकाश में होती है। नेक्स्ट है राइजोबियम जीवाणु एक है, तो राइजोबियम हमारा किसका उदाहरण है? सहजीवी का उदाहरण है, क्योंकि ये पेड़ पौधे से भोजन लेता है और जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन होती है उसको मिट्टी में क्या कर देता, मिक्स कर देता, तो पेड़ पौधों के लिए सहायता होती है। नेक्स्ट है चौथा हमारा, वसा को वसीय अम्ल में बदलता है, तो जो वसा है उसको वसीय अम्ल में कौन बदलता है, लाइपेज। पांचवा, जल का अवशोषण कहाँ होता है, तो जल का अवशोषण कहाँ होता है, इंसानों में जल का अवशोषण बड़ी आंत में होता है। नेक्स्ट है सहजीवी का उदाहरण है, तो सहजीवी का उदाहरण क्या है, लाइकेन, ये डी है लाइकेन। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सेवन्थ, कीट भक्षी पौधा है, तो जो कीट भक्ति भक्षी पौधा है वो कौन सा है, यूट्रीक्लेरिया। नेक्स्ट है हमारा एट्थ, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के किस भाग में होती है, तो ये किस भाग में होती है, पत्ती में, क्योंकि पत्ती प्रकाश संश्लेषित करती है और ये क्या करती है, खाना बनाती है। नाइन्थ है, ऑक्सीजन श्वसन के दौरान एक अणु ग्लूकोज से ऊर्जा मुक्त होती है, तो एक ग्लूकोज से कितनी होती है, थर्टी एट एटीपी की ऊर्जा उत्पन्न होती है। ये एटीपी ऊर्जा को नापने के लिए यूनिट है। नेक्स्ट है उसका दसवां क्वेश्चन है, क्रेब्स चक्र चक्र क्रिया संपन्न होती है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। इसके बाद में ग्यारहवां क्वेश्चन है, श्वसन क्रिया होती है, तो जो श्वसन क्रिया होती है वो हमारी कैसी होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण। नेक्स्ट है हमारा ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया में ग्लूकोज का अणु विघटित होकर बनाता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा, पायरुविक अम्ल। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन क्वेश्चन, तो ये है हमारा अमीबा व पैरामीशियम में श्वसन होता है, तो इन दोनों में किसके कारण होता है, परासरण के कारण होता है। चौथा हमारा ग्रास हॉपर कीट में श्वसन होता है, तो ग्रास हॉपर किसके कारण करता है, तो ये करता है श्वासनाल द्वारा। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन, फेफड़े स्थिर होते हैं, तो फेफड़े हमारे कहाँ पे स्थित होते हैं, वक्ष गुहा में स्थित होते हैं। नेक्स्ट है उसके बाद में सिक्सटीन क्वेश्चन हमारा, अनॉक्सी श्वसन होता है, तो अनॉक्सी श्वसन हमारा क्या होता है, कोशिका द्रव में होता है। नेक्स्ट है सेवनटीन, पादप में जाइलम उत्तरदायी है, तो पादप में जाइलम जल के वहन के लिए उत्तरदायी है। नेक्स्ट है हमारा एटीन, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है, वह है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उत्सर्जन का भाग। नेक्स्ट है भोजन नली के किस भाग में भोजन का पूर्ण पाचन हो जाता है, तो किस भाग में हो जाता है, क्षुद्रांत में पूरा हो जाता है। इसके बाद में अगला है हमारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, तो जो हमारा पहला रिक्त स्थान है ये है एंजाइम्स प्रोटीन को पेप्टोन में बदल देता है, तो कौन सा एंजाइम बदल देता है, पेप्सिन। दूसरा मच्छर एक है, तो मच्छर हमारा क्या है, एक परजीवी है, क्योंकि दूसरों से खून पी करके जिंदा रहता है। तीसरा है प्रोटीन का अवशोषण के रूप में होता है, तो प्रोटीन का अवशोषण हमारा अमीनो अम्ल के रूप में होता है। चौथा अमीबा जीव है, तो अमीबा क्या है, एक कोशिकीय जीव है। पांचवा है ठोस के रूप में भोजन ग्रहण करने की विधि को कहते हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राणी या संपोषण। उसके बाद में छठवां हमारा शरीर में जल का अवशोषण में होता है, तो ये कहाँ होता है, बड़ी आंत में।
सातवां ऑक्सी श्वसन प्रमुखता में होता है, तो ऑक्सी श्वसन हमारा प्रमुखता कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा एट्थ नंबर का क्वेश्चन, तो आठवां है हमारा में ऑक्सीजन युक्त वायु ली जाती है, तो इसका आंसर क्या आएगा? निस्वन में। नेक्स्ट हमारा नाइन्थ, की कोशिका का विद्युत गृह कहते हैं, तो हम लोग जानते हैं जो माइटोकॉन्ड्रिया होती है उसको हम क्या बोलते हैं? The power house of cell बोलते हैं, या फिर विद्युत गृह बोलते हैं, क्योंकि इसी में हमारा क्या होता है? ऊर्जा बनती है। नेक्स्ट है हमारा दसवां, में सी ओ टू युक्त वायु बाहर निकलती है, तो ये क्या हो जाएगा? जब हम लोग निश्वसन करते हैं, मतलब एक्सहेल करते हैं, तब हमारा क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा मात्रा में बाहर निकलती है। नेक्स्ट है केचुए में श्वसन होता है, तो जो हमारा केचुआ होता है उसमें श्वसन कैसे होता है? तो उसमें त्वचा के कारण होता है, मतलब उसकी स्किन के कारण होता है। बारहवां क्वेश्चन है हमारा, फेफड़ों की वायु बाहर निकलने की क्रिया कहलाती है, तो फेफड़ों से बाहर निकलना क्या कहलाता है? एक्सहेल या फिर निश्वसन। तेरहवां हमारा, में एल्कोहल बनता है, तो जो हमारा एल्कोहल है वो कब बनता है? जब अनऑक्सी श्वसन होता है। हमारे श्वसन दो टाइप के होते हैं, एक ऑक्सी श्वसन होता है जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, एक ऑक्सीजन की उपस्थिति में नहीं होता है, उसको हम अनऑक्सी श्वसन बोलते हैं। जब जैसे हम ज़्यादा तेज़ दौड़ते हैं तो अनऑक्सी श्वसन हमारा होने लग जाता है, जिसकी वजह से एसिड और एल्कोहल वगैरह जनरेट होने लग जाते हैं हमारी बॉडी में, तो हम जल्दी थक जाते हैं। नेक्स्ट है चौदह, की खोज ब्रिटिश वैज्ञानिक क्रेब ने की थी, तो किसने की थी? क्रेब्स चक्र की खोज ब्रिटिश वैज्ञानिक क्रेब ने की थी। पंद्रह हमारा ऑक्सी श्वसन में की एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं, तो जो ऑक्सी श्वसन होता है इसमें हमारे जो ऑक्सी श्वसन होता है उसमें दो एटीपी के होते हैं, और जो अनऑक्सी श्वसन होता है, नहीं, ऑक्सी श्वसन में तो हमारे थर्टी एट एटीपी के होते हैं, और अनऑक्सी श्वसन में कितना होता है? दो एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं। तो इसमें लिखा है ऑक्सी श्वसन में, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? थर्टी एट, और अगर अनऑक्सी श्वसन होता तो कितना आ जाता? दो। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन, ऑक्सी श्वसन की अनुपस्थिति में होने वाला श्वसन कहलाता है, तो जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है तो वो हमारा क्या कहलाता है? अनऑक्सी श्वसन कहलाता है। मछली में द्वारा श्वसन होता है, तो जो मछली होती है वो किसके द्वारा करती है? गलफड़े के द्वारा, जिसको हम गिल्स भी बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा शरीर में उपस्थित अपशिष्ट हानिकारक एवं विषैले पदार्थों का शरीर से बाहर निकालने का प्रक्रम कहलाता है, तो इसको हम क्या कहते हैं? उत्सर्जन। जो भी हमारे हानिकारक पदार्थ होते हैं, जो जैसे यूरिया वगैरह हो गया, ये हम बॉडी से बाहर निकालते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? उत्सर्जन। नेक्स्ट हमारा नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन, हरे पौधे अपना स्वयं बनाते हैं, तो क्या बनाते हैं? भोजन अपना स्वयं बना लेते हैं। नेक्स्ट है वायवीय श्वसन की उपस्थिति में होता है, तो ये किसकी उपस्थिति में होता है? ऑक्सीजन की। इक्कीस है मछली के हृदय में केवल कोष्ठ होते हैं, तो मछली के हृदय में कितने? दो कोष्ठ होते हैं।
उसके बाद में अगला है हमारा सत्य सत्य। तो पहला है हमारा जीवधारियों में पोषण दो विधियों द्वारा होता है, तो ये सत्य है। दूसरा नेफ्रॉन वृक्क की संरचना एवं कार्यात्मक इकाई नहीं है, तो ये गलत है। तीसरा है सभी सजीव के शरीर में उपा उपापचय क्रियाएं निरंतर होती रहती हैं, तो ये सत्य है। चौथा हमारा यकृत अमोनिया को यूरिया में बदल देता है, तो ये भी सत्य है। पांचवा हमारा नेफ्रिडिया केचुआ का उत्सर्जी अंग है, तो ये भी हमारा कैसा सत्य है। उसके बाद में नेक्स्ट है उचित संबंध जोड़िए। तो पहला हमारा क्या है, तो पहला हमारा टॉयलिन, तो ये हमारा किसको जाकर के मिलेगा, लार को, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा रेनिन, तो ये किसको जाकर के मिलेगा, जठर रस को। तीसरा हमारा पित्त रस, तो ये किसको मिलेगा, पित्ताशय को। चौथा हमारा इंसुलिन, तो ये किसको जाकर के मिलेगा, अग्न्याशय को। पांचवा हमारा लाइपेज, तो ये किसको जाकर के मिलेगा, लाइपेज आंत को। छठवां हमारा ट्रिप्सिन, तो ये हमारा किसको जाकर के मिलेगा, तो ये अग्नाशयी रस को। सातवां हमारा पेप्सिन, तो ये मिलेगा जठर रस को। और आठवां है यकृत, तो यकृत किससे जाकर के मिलेगा, यूरिया का निर्माण करता है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सेकंड मैच द कॉलम. तो इसमें हमारा मछली, तो ये हमारा किसको जाकर के मिलेगा, इसमें क्या होते हैं, गलफड़े यानी गिल्स होते हैं श्वसन के लिए। दूसरा हमारा केचुआ, तो केचुआ किसके द्वारा शोषण करता है, त्वचीय शोषण करता है। तीसरा है मनुष्य, तो मनुष्य में क्या होते हैं, शोषण करने के लिए लंग्स या फिर फेफड़े होते हैं। चौथा है हमारा क्रेब्स चक्र, तो ये हमारा क्या है, पायरुविक अम्ल होता है इसमें। नेक्स्ट है ग्रास हॉपर, तो ग्रास हॉपर में कैसे होता है, श्वसन नाल से श्वसन होता है। नेक्स्ट है हमारा थर्ड मैच द कॉलम, तो इसमें हमारा नेफ्रॉन, तो नेफ्रॉन हमारा किसको जा कर के मिलेगा, वृक्क की संरचनात्मक इकाई को। दूसरा हमारा स्फिग्मोमैनोमीटर, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, रक्तदाब के लिए ये यूज होता है। नेक्स्ट है थर्ड हमारा ब्रक, तो ब्रक हमारा किसको मिलेगा, उत्सर्जन को। चौथा हमारा धूम्रपान, तो धूम्रपान हमारा किसको जा कर के मिलेगा, फेफड़ों का कैंसर। पांचवा हमारा रंध्र, तो रंध्र हमारा किसको जा कर के मिलेगा, गैसों का आदान प्रदान करता है जो हमारे रंध्र होते हैं, रंध्र मतलब पेड़ पौधों के होते हैं। क्लोरोफिल, तो क्लोरोफिल हमारा क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण करता है। नेक्स्ट है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो इसका हमारा पहला क्वेश्चन है एक शब्द और एक वाक्य का, मृतजीवी पौधे भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं, तो ये कहाँ से करते हैं, सड़े गले पदार्थों से करते हैं। दूसरा है टिड्डे में भोजन कहाँ पीसा जाता है, तो टिड्डे में कहाँ पीसा जाता है, गिजार्ड में। तीसरा है लाइकेन में कौन कौन से पौधे साथ साथ रहते हैं, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, शैवाल और कवक। चौथा है चंदन में किस प्रकार की पोषण विधि पाई जाती है, तो इसमें कौन सी पाई जाती है, परजीवी। पांचवा है हमारा जीवधारियों में पोषण की कितनी विधियां हैं, तो जीवधारियों में पोषण की कितनी विधियां होती हैं, दो। नेक्स्ट है हमारा छठवां, पूर्ण परजीवी पौधे का नाम लिखिए, तो ये कौन सा है हमारा, रेफ्लीसिया। साथ में हमारा ड्रेसेरा पोषण के आधार पर किस प्रकार का पौधा है? तो ये कैसा है? कीटभक्षी है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा आठवां, प्रकाश संश्लेषण में भाग लेने वाली गैस का नाम लिखिए। तो ये प्रकाश संश्लेषण में हमारी कौन सी गैस भाग लेती है? सी ओ टू। सी ओ टू इसमें लगती है और ओ टू बाहर निकलती है। नाइन्थ है हमारा, हरे पौधे किस क्रिया में अपना भोजन बनाते हैं? तो किसमें बनाते हैं? प्रकाश संश्लेषण द्वारा। दसवां है, प्रकाश संश्लेषण के फलस्वरूप निकलने वाली गैस का नाम लिखिए। तो ये कौन सी है? ऑक्सीजन। ग्यारहवां हमारा, वायु की अनुपस्थिति में होने वाले श्वसन को क्या कहते हैं? तो इसको हम क्या बोलते हैं? अवायवीय श्वसन। बारहवां हमारा, पादपों की वायवीय भागों द्वारा बाष्प के में जल के रूप में जल हानि क्या कहलाती है? तो इसको हम क्या बोलते हैं? बाष्पोत्सर्जन होता है, जिसकी वजह से जल की हानि हो जाती है। नेक्स्ट है तेरह, हरे पौधे की पत्तियों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम लिखिए। तो वो क्या होता है हमारा? क्लोरोफिल होता है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सेवन्थ चैप्टर, नियंत्रण एवं समन्वय। ये वीडियो को आपको बार बार देखना है जिससे कि आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएं। जब भी आप दूसरी कोई एक्टिविटी कर रहे हो, जैसे खाना खा रहे हो और दूसरे कोई काम कर रहे हो, जब हम पढ़ नहीं सकते हैं तब हम ये वीडियो को हैंड फ्री वगैरह लगा करके सुन सकते हैं ताकि ये objective हमको याद हो जाए। और ये objective एग्ज़ाम के टाइम पे तो आपको बहुत ही ज़्यादा काम आएंगे, क्योंकि विद इन वन आवर या एक आवर के आसपास में हम इस पूरी वीडियो को क्या कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं, तो जल्दी से जल्दी हमारा हो जाएगा। इसकी पीडीएफ वगैरह कहाँ से मिलेगी वो आपको अभी हम लोग बता देंगे इसी वीडियो में कहीं ना कहीं कि आप कहाँ से ये सारा डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप तो ज्वाइन कर ही सकते हैं, वहाँ से आपको सारी चीज़ें मिलती रहेंगी, जो भी इंफॉर्मेशन अपडेट आती है। वेबसाइट पर भी आप जाते रहिएगा। सेवन चैप्टर है हमारा नियंत्रण एवं समन्वय। तो इसका पहला क्वेश्चन है, अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। तो अनैच्छिक क्रियाओं को कौन नियंत्रित करता है? मेडुला। नेक्स्ट है उसके बाद में केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में होती है, तो ये हमारी कहाँ होती है? मस्तिष्क में भी होती है और मेरुरज्जु में भी होती है। नेक्स्ट है थर्ड, प्रतिवर्ती क्रियाओं का समन्वय एवं नियंत्रण करती है, तो इसका आंसर क्या आएगा? मेरुरज्जु। नेक्स्ट है हमारा एस्ट्रोजन स्रावित होता है, तो जो हमारा एस्ट्रोजन है वो हमारा कहाँ से स्रावित होता है? अंडाशय से। पांचवा हमारा मस्तिष्क कितने भागों में बटा है, तो मस्तिष्क हमारा तीन भागों में बटा है। नेक्स्ट है छठवां, दो न्यूरॉन के बीच संधि कहलाती है, तो जो दो न्यूरॉन होते हैं उनके बीच की संधि को हम क्या बोलते हैं? सिनेप्स बोलते हैं।
उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सातवां और ये लास्ट objective है, शरीर का नियंत्रण निम्न द्वारा होता है, तो ये किसके द्वारा होता है? सेरिबेलम के द्वारा। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला रिक्त स्थान है के प्रभाव से बीज रहित फल प्राप्त होता है, तो ये हमारा इसका आंसर क्या आ जाएगा? जिब्रेलिन के प्रभाव से बीज रहित फल होता है। दूसरा हमारा ऑक्सीजन एक हार्मोन है, तो ये हमारा कैसा है? सॉरी, ऑक्सीजन एक हार्मोन है, तो ये कैसा है? पादप हार्मोन है। तीसरा हमारा हृदय स्पंदन क्रिया का नियंत्रण द्वारा होता है, तो ये किसके द्वारा होता है? मेडुला ऑब्लांगेटा के द्वारा। चौथा हमारा पीयूष ग्रंथि को ग्रंथि कहते हैं, तो पीयूष ग्रंथि को ही हम क्या कहते हैं? मास्टर ग्लैंड या मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। नेक्स्ट है पांचवा, तंत्रिका तंत्र केवल में पाया जाता है, तो तंत्रिका तंत्र केवल जंतुओं में पाया जाता है, ये पादपों में नहीं होता है। छठवां हमारा नलिका विहीन ग्रंथियों से स्रावित होने वाले द्रव कहलाते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं? हार्मोन्स कहलाते हैं। सातवां हमारा पलकों का झपकना क्रिया है, तो ये कौन सी है? प्रतिवर्ती क्रिया है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए, ठीक है। तो ये हमारा मधुमेह रोग किस हार्मोन्स की कमी से होता है, तो जो हमारा मधुमेह रोग है वो होता है हमारा इंसुलिन हार्मोन्स की कमी से। दूसरा हमारा ऑक्समिक हार्मोन्स किसे कहते हैं, तो ऑक्समिक हार्मोन्स किसको कहते हैं? एड्रिनल हार्मोन्स को। तीसरा हमारा पौधे में कितने प्रकार के हार्मोन्स होते हैं, तो पौधे में कितने प्रकार के होते हैं? चार। नेक्स्ट हमारा मेरुरज्जु में कितनी जोड़ी सुषुम्ना तंत्रिकाएं पाई जाती हैं, तो ये कितनी पाई जाती हैं? इकतीस जोड़ी। पांचवा हमारा तंत्रिका तंत्र किस प्रकार के जीवों में पाया जाता है, तो किस में पाया जाता है? बहुकोश के जीवों में। नेक्स्ट है हमारा छठवां, वृद्धि हार्मोन्स का स्रवण किस ग्रंथि द्वारा होता है, तो ये किसके द्वारा होता है? पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि का। नेक्स्ट है उसके बाद में हमारा सातवां, फेरोमोन का क्या कार्य है, तो जो ये फेरोमोन होते हैं ये कीटों को आकर्षित करने का काम करते हैं। आठवां है हमारा मनुष्य के कंकालीय तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है, तो ये कितनी होती है? बारह जोड़ी। नाइन्थ हमारा पुरुष में मस्तिष्क का भार कितना होता है, तो जो पुरुष होते हैं उनमें मस्तिष्क का भार कितना होता है? चौदह सौ ग्राम होता है। नेक्स्ट है हमारा दसवां, प्रतिवर्ती क्रिया को कौन नियंत्रित करता है, तो इसको कौन करता है? मेरुरज्जु। ग्यारहवां हमारा दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं? सिनेप्स कहते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है, अगर कभी आप हमारी वेबसाइट पे जाओगे तो हमारी वेबसाइट का ये इस तरह से कुछ आपको लेआउट दिखेगा, ठीक है। तो यहीं से आपको सारी चीज़ें मिल जाया करेंगी।
उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा एट्थ चैप्टर जो है जीव जनन कैसे करते हैं। इस वीडियो को आप उस टाइम पे ज़रूर ज़्यादा देखना जब आपका एग्ज़ाम होगा, क्योंकि बार बार देखने से ये क्वेश्चंस आपको क्या हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। पहला हमारा सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है वृद्धि की क्रमिक अवस्थाएं होती हैं, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, कोशिका विवर्धन भी होता है, कोशिका परिपक्वन भी होता है, कोशिका विभाजन भी होता है, यानी आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट है नर युग्मक एवं मादा युग्मक के मिलन को कहते हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, निषेचन कहते हैं। तीसरा हमारा अलैंगिक प्रजनन होता है, तो जो अलैंगिक प्रजनन होता है वो क्या होता है, कलिकायन होता है। नेक्स्ट है पौधों में वर्धी प्रजनन की विधि नहीं है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा, विखंडन जो है वो पौधों में वर्धी प्रजनन की विधि नहीं है। पांचवा है हमारा अंड कोशिकाएं बिना निषेचन की क्रिया द्वारा नई संतति का निर्माण करती हैं, यह विधि कहलाती है। तो ये विधि हमारी कौन सी कहलाती है, अनिषेक जनन कहलाती है। इसके बाद में छठवां है अंडप का शीर्ष भाग कहलाता है, तो ये हमारा क्या कहलाता है, वर्तिकाग्र। सातवां हमारा अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, तो इसका आंसर हमारा क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा हमारा ईस्ट में ये मुकुलन होता है। आठवां हमारा निम्नलिखित में से कौन मानव के मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है, तो इसमें हमारा कौन सा नहीं है, शुक्रवाहिनियाँ नहीं है, बाकी का ये सारा हमारा मादा जनन तंत्र का भाग है। अगला क्वेश्चन है हमारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है जंतु के आकार एवं आयतन का स्थायी विकास कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है, वृद्धि। दूसरा हमारा अंडाशय का निर्माण करता है, तो अंडाशय का निर्माण कौन करता है, फल करता है। तीसरा हमारा पादपों में वृद्धि होती है, तो ये कब तक होती है, जीवन पर्यंत चलती रहती है। चौथा लैंगिक प्रजनन से का निर्माण होता है, तो किसका होता है, युग्मनज का। पांचवा हमारा पौधे में लंबाई की वृद्धि का यंत्र की सहायता से जाना जाता है, तो ये कौन सा है, आल्सेनोमीटर। छठवां मेढक में निषेचन होता है, तो ये कैसा होता है, बाह्य निषेचन होता है। सातवां हमारा भ्रूण में वृद्धि होती है, तो ये कैसी होती है, द्विगुणित। आठवां नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन को कहते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, निषेचन। नाइन्थ है मादा और गर्भस्थ शिशु के बीच जैविक संबंध स्थापित करने वाला ऊतक कहलाता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, प्लेसेंटा या फिर अपरा कहते हैं। इसके बाद में अगला है सत्य एवं असत्य बताइए। पहला क्वेश्चन है मनुष्य में अंडाशय की संख्या एक होती है, तो ये क्या है, असत्य है। नेक्स्ट है हाइड्रा में अलैंगिक प्रजनन होते हैं, तो ये कैसा सत्य है। तीसरा निषेचन के तुरंत बाद शुक्राणु बनते हैं, तो ये कैसा है, असत्य है। चौथा मनुष्य एकलिंगीय जंतु है, तो ये कैसा सत्य है, क्योंकि एक मनुष्य में एक ही लिंग होता है, या तो मेल होगा या फीमेल। पांचवा, मनुष्य में वृषण उदर गुहा के बाहर पाए जाते हैं, तो ये भी कैसा है? सत्य है। छठवां, मेढक में बाह्य निषेचन होता है, तो ये भी हमारा कैसा है? सत्य है। सातवां, एक कोश के जीव अमीबा में लैंगिक प्रजनन होता है, तो ये कैसा है? असत्य है, क्योंकि अमीबा में क्या होता है? विखंडन होता है। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा चौथा, उचित संबंध जोड़ियाँ बनाइए। तो पहला हमारा अलैंगिक जनन, ये हो जाएगा बीजाणुओं द्वारा। दूसरा हमारा निषेचन, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा नर तथा मादा युग्मक संलयन। तीसरा है हमारा मादा, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा अंडाणु। चौथा हमारा नर, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा शुक्राणु। पांचवा हमारा एक लिंगीय, तो इसका उदाहरण हो जाएगा हमारा, इसका मतलब मैच करेगा मनुष्य। छठवां हमारा द्विलिंगीय, तो द्विलिंगीय हमारा कौन सा होता है? ये हो जाएगा केचुआ। नेक्स्ट है हमारा हाइड्रा में प्रजनन, तो हाइड्रा में हमारा प्रजनन कैसे होता है? ये मुकुलन के द्वारा होता है। नेक्स्ट है पादपों का लैंगिक भाग, तो ये क्या होता है? पुष्प होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला है हमारा कि प्रजनन किसे कहते हैं? तो जब भी कोई जीव अपने जैसा संतति को उत्पन्न करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? प्रजनन। दूसरा, लैंगिक प्रजनन का एक उदाहरण दीजिए। तो अलैंगिक प्रजनन जैसे हमारा अमीबा में होता है और अभी हमने पढ़ा हाइड्रा में मुकुलन होता है, ठीक है, तो ये हमारा क्या है? अलैंगिक प्रजनन है। नेक्स्ट है हमारा इसके बाद में मनुष्य में वृषण की संख्या कितनी होती है? तो जो मनुष्य है उसमें वृषण की संख्या कितनी होती है? दो। नेक्स्ट है मनुष्य में अंडाणुओं का निर्माण कहाँ होता है? तो ये कहाँ होता है? अंडाशय में होता है। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, नर मनुष्य में यौवन अवस्था कब प्रारंभ होती है? तो ये पंद्रह से अठारह वर्ष की आयु में। छठवां हमारा स्वपरागण किस प्रकार के पुष्पों में होता है? तो किस प्रकार के पुष्पों में होता है? द्विलिंगी पुष्पों में। सातवां है मनुष्य में निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? तो ये कहाँ होती है? अंडवाहिनी यानी फ्लोपियन ट्यूब में निषेचन होता है। आठवां पराग कोश से पराग कणों का वर्तिकाग्र तक पहुंचने की घटना क्या कहलाती है? तो ये क्या कहलाती है? परागण। नाइन्थ है हमारा मनुष्य में शुक्राणु जनन क्रिया कहाँ होती है? तो ये कहाँ होती है? वृषण में। दसवां हमारा मनुष्य में अंडाणु जनन क्रिया कहाँ होती है? तो ये कहाँ होती है? अंडाशय। ग्यारहवां हमारा रजोधर्म की अवधि कितने दिन की होती है? तो ये चार से पाँच दिन की होती है। उसके बाद में अगला चैप्टर है हमारा अनुवांशिकी, और ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये सारे क्वेश्चन आपके रिवीजन के हिसाब से हैं, ताकि आप इनको बार बार पढ़ोगे तो ये आपको क्या हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा आ, सही विकल्प चुन करके लिखिए। पहला अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है, तो अनुवांशिकी का जनक किसे कहा जाता है? मेंडल को कहा जाता है।
इसके बाद में नेक्स्ट है, ये हमारा मिस हो गया, एक बार वापस से चलते हैं। कौन सा चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं, नाइन्थ वाला देख रहे हैं। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, तो आपको टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लेना है। और वेबसाइट पर भी मिल जाएगी अगर आप टेलीग्राम से नहीं, वेबसाइट पे इसलिए हमने दिया हुआ है कि टेलीग्राम पे अगर कोई चीज़ नहीं मिल पा रही है तो आपको वेबसाइट पे से मिल जाएगी, वहाँ से कोई सी भी चीज़ आपको डिलीट वगैरह नहीं होगी, ठीक है। तो जब भी आप वेबसाइट पे जाओ तो हमारे टारगेट का ध्यान रखना। नेक्स्ट है सेकंड, एक गुण सूत्र में संरचनाएं पाई जाती हैं, तो एक गुण सूत्र में कितनी संरचनाएं पाई जाती हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा छः। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा अनुवांशिकी में अंतर्गत अध्ययन किया जाता है, तो इसका आंसर क्या आएगा, तो माता पिता से संतति में लक्षणों की वंशानुगति का। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा फोर्थ, मेंडल ने अपने प्रयोग किस पौधे पर किए थे, तो मेंडल ने किस पे किए थे, मटर पे। पांचवा हमारा मनुष्य की कोशिका में गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो मनुष्य की कोशिका में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो तेईस जोड़े पाए जाते हैं। नेक्स्ट है पुरुष का गुणसूत्र लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी होता है, तो पुरुष का कौन सा गुणसूत्र होता है, पुरुष के अंदर एक्स वाई गुणसूत्र होता है, ये लिंग निर्धारण करता है। अगर एक्स चले जाएगा तो लड़की होगी और वाई चले जाएगा तो लड़का होगा। साथ में जीवधारियों में पीढ़ी दर पीढ़ी विभिन्न लक्षणों के संचरण को कहते हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, अनुवांशिकी। आठवां क्वेश्चन है हमारा, मेंडल ने एक प्रयोग में लंबे मटर के पौधे जिनमें बैंगनी पुष्प थे का संकरण बौने पौधे जिनके सफ़ेद पुष्प थे से कराया। इनकी संतति के सभी पौधों में पुष्प बैंगनी रंग के थे, परंतु उनमें से लगभग आधे बौने थे। इससे कहा जाता है कि लंबे जनक पौधे के अनुवांशिकी की रचना थी। तो जो लंबे पौधा है उसके अनुवांशिकी की रचना लगभग कैसी होगी, तो ये हमारा कैपिटल टी स्मॉल टी और डब्लू डब्लू करके हो जाएगा। कैपिटल टी मतलब लंबे, स्मॉल टी मतलब छोटे, और डब्लू मतलब ये हमारा क्या हो जाएगा, वाइट कलर का, और ये डब्लू भी वाइट को शो करना है। नाइन्थ हमारा मानव युग्मनज में लिंग गुणसूत्र के जोड़े की संख्या होती है, तो लिंग गुणसूत्र में जोड़े की संख्या कितनी होती है, एक। जो मानव जनन होता है उसमें टोटल तेईस गुणसूत्र होते हैं, जो बाईस बाकी के होते हैं और एक हमारा क्या होता है, लिंग को निर्धारण करने वाला होता है। तो ये कितने हो जाते हैं, तेईस पेयर हो जाते हैं। नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है हमारा, एक ही जनक की संतानों में समानता होते हुए भी एक दूसरे से भिन्नता होती है, इसे हम क्या कहते हैं, तो इसी को हम विविधताएं कहते हैं।
दूसरा, गुणसूत्र संतान उत्पत्ति में होती है, तो ये क्या है? गुणसूत्र संतान में उत्पत्ति में प्रमुख होती है। तीसरा हमारा डीएनए का पूरा नाम क्या है? तो इसका नाम है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। नेक्स्ट हमारा आरएनए का पूरा नाम क्या है? तो आरएनए का राइबोन्यूक्लिक एसिड। पांचवा हमारा पीढ़ी दर पीढ़ी लक्षणों को ले जाने वाला वाहक कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है? कारक कहलाता है। छठवां हमारा हीमोफिलिया एक रोग है, तो ये कैसा है? अनुवांशिकी यानी जेनेटिक्स वाला रोग है, यानी माता पिता से बच्चों को हो जाता है। सातवां है दो विपरीत लक्षणों को साथ लेकर कराए गए संकरण को क्रॉस कहते हैं, तो इसको क्या कहते हैं? द्विसंकरण क्रॉस कहते हैं। आठवां हमारा मेंडल ने के नियमों का प्रतिपादित किया, तो मेंडल ने वंशानुगति के नियम का प्रतिपादित किया। उसके बाद में नेक्स्ट है अनुवांशिकता का अध्ययन कहलाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? अनुवांशिकी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा सत्य असत्य, तो सत्य सत्य का हमारा पहला क्वेश्चन है डीएनए एक अनुवांशिक पदार्थ है, तो ये कैसा है? सत्य है। दूसरा, मटर के पौधे में अनेक विरोधी लक्षण पाए जाते हैं, तो ये भी सत्य है। तीसरा है ग्रेग जॉन मेंडल एक किसान थे, इसलिए उन्होंने अनुवांशिकी पर बाद में काम किया, तो ये गलत है क्योंकि ग्रेग जॉन मेंडल जो थे वो एक पादरी थे और मैथमेटिशियन के टीचर थे, तो जहाँ पे वो रहते थे वहाँ पे उनका एक गार्डन था, उसी में वो गार्डनिंग वगैरह किया करते थे कि बाहर मतलब चर्च के पेड़ पौधे वगैरह लगाना और उनकी देखभाल करना, इस वजह से उनको मटर का था, किसान नहीं थे वो। नेक्स्ट हमारा चौथा, नर लक्षणों के लिए एक्स गुणसूत्र उत्तरदायी होता है, तो ये हमारा क्या है? नर लक्षणों के लिए वाई गुणसूत्र उत्तरदायी होता है, ना कि एक्स, तो ये गलत है। लाल एवं सफ़ेद रंग संकरण से एफ वन पीढ़ी से सभी पुष्प लाल रंग के होते हैं, तो इसका हमारा क्या हो जाएगा? सत्य है। छठवां है हमारा कोई भी जीन एक से अधिक अवस्था में नहीं मिल सकता, तो ये क्या है? असत्य है। सातवां डीएनए एक हेलिक्स का बना होता है, तो ये हमारा क्या है? असत्य है। नेक्स्ट है मानव में शिशु के लिंग का निर्धारण तेईसवें जोड़े द्वारा होता है, तो ये हमारा कैसा है? सत्य है। नाइन्थ है जॉन मेंडल ने पुष्पों के विकास के नियम दिए, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? नाइन्थ वाला असत्य है क्योंकि जेनेटिक्स के लिए दिए। नेक्स्ट है प्रत्येक जीन एक विशेष प्रोटीन संश्लेषित करता है, तो ये कैसा है? सत्य है। उसके बाद में नेक्स्ट है उचित संबंध जोड़ियाँ बनाइए, तो पहला है हमारा डीएनए, तो डीएनए क्या है? वॉटसन और क्रिक ने इसकी डिस्कवरी की थी। दूसरा हमारा मेंडल, तो मेंडल ने क्या किया? आ, नर में नहीं, मेंडल ने नर में नहीं, मेंडल ग्रेग जॉन मेंडल उनका नाम है। और तीसरा हमारा वाई गुणसूत्र, तो वाई गुणसूत्र नर में लिंग का निर्धारण करता है।
चौथा हमारा जनक पौधे से उत्पन्न पीढ़ी, तो जनक पौधे से उत्पन्न पीढ़ी क्या कहलाती है? पुत्री पीढ़ी कहलाती है। नेक्स्ट है हमारा सटन, तो ये क्या है? जीन की संरचना को हम क्या कहते हैं? सटन कहते हैं। उसके बाद में एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला हमारा जीन संरचना को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम बताइए, तो ये क्या था? सटन। नेक्स्ट है हमारा अनुवांशिकता के नियम प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या है? तो ये ग्रेगजॉन मेंडल। तीसरा, मेंडल ने अनुवांशिकता के लक्षणों के वाहक को क्या नाम दिया? तो उन्होंने कारक बोला। चौथा, एलील किसे कहते हैं? तो एक ही लक्षण के विरोधी रूपों को प्रकट करने वाले कारकों को एक दूसरे का क्या कहा जाता है? एलील कहा जाता है। पांचवा, जीनोटाइप से क्या तात्पर्य है? जो अनुवांशिक लक्षण जीव में रहते हैं लेकिन बाहर से दिखाई नहीं देते हैं वो क्या कहलाते हैं? जीनोटाइप कहलाते हैं। नेक्स्ट है हमारा अनुवांशिकी के जनक का नाम लिखिए, तो वो कौन है? ग्रेगजॉन मेंडल। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा टेंथ चैप्टर जो है प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन। बायोलॉजी हमारी खत्म हो गई है। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष में प्रयुक्त होता है। तो जो निकट दृष्टि दोष होता है उसमें क्या कौन सा लेंस प्रयुक्त होता है? अवतल लेंस प्रयुक्त होता है। दूसरा, स्वस्थ मनुष्य के लिए स्पष्ट दूरी हेतु न्यूनतम दूरी है, तो कम से कम कितनी दूरी पर रखा होना चाहिए? 25 सेंटीमीटर की दूरी पर कोई ऑब्जेक्ट रखा होना चाहिए, तभी वो क्या होगा, स्पष्ट रूप से दिखाई देगा। तीसरा है, दूरदृष्टि दोष दूर करने के लिए लेंस का उपयोग किया जाता है, तो ये कौन से लेंस का उपयोग किया जाता है? उत्तल। नेक्स्ट है, गोलीय दर्पण का दर्पण सूत्र होता है, तो जो हमारा दर्पण सूत्र होता है वो हमारा क्या होता है? वन अपॉन में F equal to one upon V plus one upon U. दर्पण कोई सा भी हो, दर्पण सूत्र यही होता है। नेक्स्ट है, जब आपतित किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो अभिलंब की ओर होती है। तो जब विरल से सघन में करती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है। जैसे ये विरल माध्यम है, ये सघन है, और मान लो ये हमारा अभिलंब है और इधर आ रही है, तो ये क्या होगा, इसी की तरफ ऐसी झुक जाएगी। नेक्स्ट है हमारा सिक्स, जब किसी वस्तु को अवतल दर्पण के सम्मुख वक्रता केंद्र पर रखा जाता है तो प्रतिबिंब बनेगा, तो कैसा बनेगा? वक्रता केंद्र पर। सातवां है, जब किसी वस्तु को अवतल दर्पण के सम्मुख मुख्य फोकस पर रखा जाए तो प्रतिबिंब बनता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा? तो अनंत पर बनता है। नेक्स्ट है हमारा आठवां, स्ट्रीट लाइट में प्रयुक्त परावर्तक होता है, तो इसका आंसर हमारा क्या आ जाएगा? उत्तल होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा नाइन्थ, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? तो किसका यूज़ नहीं किया जा सकता? क्ले यानी मिट्टी का नहीं किया जा सकता, और बाकी के सबकी लेंस बन जाएगी क्योंकि मिट्टी पारदर्शी नहीं है।
नेक्स्ट है दस, किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हों, आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है, संभवतः दर्पण है। तो आप कहीं भी खड़े हो जाओ तो ऐसा आपका तभी होगा जब आपका दर्पण कैसा होगा, समतल होगा अथवा उत्तल होगा। ग्यारहवां है आपका लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है? तो लेंस की क्षमता का होता है वन अपॉन में मीटर, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डायोप्टर। मीटर नहीं होता है, वो मीटर इनवर्स होता है, यानी डायोप्टर हो जाएगा। नेक्स्ट है बारहवां, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है वह कहलाती है। तो मानव जिस पर बनाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेटिना या फिर दृष्टि पटल। तेरहवां है अभिनेत्र, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा, पक्षाभि द्वारा। उसके बाद में नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला है वस्तुओं को हम की उपस्थिति में देख सकते हैं, तो वस्तुओं को किसकी उपस्थिति में देखा जाता है, प्रकाश की उपस्थिति में देखा जाता है। नेक्स्ट है दर्पण को फोकस दूरी अनंत होती है, तो समतल दर्पण की फोकस दूरी कहाँ होती है, अनंत। थर्ड है गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की कैसी होती है, आधी होती है। चौथा है जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो उसकी आवृत्ति रहती है, तो इसका आंसर हो जाएगा नियत रहती है। पांचवा है निर्वात में समस्त रंगों की प्रकाश किरणों की चाल होती है, तो कैसी होती है, समान होती है। उसके बाद में नेक्स्ट है सत्य सत्य, दर्पण से प्रतिबिंब या वस्तु की दूरी सदैव ध्रुवों से नापी जाती है, तो ये क्या है, सत्य है। दूसरा, अवतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब सदैव वास्तविक होता है, तो ये हमारा कैसा है, असत्य है। तीसरा हमारा, यदि वस्तु अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखी हो तो प्रतिबिंब अनंत पर बनता है, तो ये कैसा असत्य है। चौथा, अवतल दर्पण का उपयोग सेविंग दर्पणों के रूप में किया जाता है, तो ये सत्य है। पांचवा है हमारा, समतल दर्पण से आवर्धन सदैव एक से कम होता है, तो ये क्या है, असत्य है। छठवां हमारा, कांच से वायु में जाने वाले प्रकाश किरण अभिलंब की ओर झुकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, छठवां असत्य, क्योंकि कांच से वायु में जाएगा तो सघन से विरल में जा रहा है तो क्या होगा, दूर होगा। नेक्स्ट है लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है, तो ये सत्य है। आठवां, उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक होती है, तो ये भी हमारा कैसा है, सत्य है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा मैच द कॉलम, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं। लेंस की क्षमता, तो लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक हमारा क्या होता है, डायोप्टर। दूसरा हमारा अवतल दर्पण, तो अवतल दर्पण हमारा किस लिए यूज़ होता है, सेविंग वगैरह करने में, यानी दाढ़ी बनाने के लिए। नेक्स्ट है हमारा समतल दर्पण, तो समतल दर्पण हम लोग सुबह चेहरा देखने में यूज़ करते हैं। चौथा हमारा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, तो ये हमारा क्या है, सघन से विरल माध्यम में जब प्रकाश जाता है तो इसमें हमारा क्या हो जाता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन भी हो जाता है, जिसको टी आई आर यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन बोलते हैं। पानी से भरा फ्यूज बल्ब हमारा उत्तल लेंस की तरह क्या करता है, काम करता है।
उसके बाद में नेक्स्ट है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला हमारा रेगिस्तान में मरीच का किस प्रकार की क्रिया का उदाहरण है, तो ये किसका है? टी आई आर यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, जिसको हम क्या बोलते हैं? पूर्णांतरिक परावर्तन। दूसरा हमारा वाहनों के साइड मिरर हेतु उपयोग किया जाता है, तो ये याद रखना कि वाहनों में उत्तल मिरर का यानी उत्तल सॉरी उत्तल दर्पण का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा अवतल लेंस की क्षमता होती है, तो अवतल लेंस की क्षमता कैसी होती है? ऋणात्मक। चौथा, स्वस्थ नेत्र के लिए स्पष्ट दूरी की न्यूनतम दूरी कितनी होती है, तो ये कितनी होती है? 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट हमारा पांचवा, वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है, तो किसका किया जाता है? उत्तल दर्पण का। छठवां हमारा प्रकाश का किसी सतह से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौट आना कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है? परावर्तन। और साथ में लेंस के लिए यू वी एफ में संबंध लिखो, तो जो हमारा मिरर होता है और लेंस होता है उन दोनों का मैं आपको बता देता हूँ। तो one upon F equal to होता है वन अपॉन में यू प्लस वन अपॉन में वी, ये होता है हमारा मिरर का, मतलब मिरर में क्या आता है? प्लस आता है, और लेंस में क्या होता है? ये हमारा वन अपॉन में एफ इक्वल टू हो जाता है वन अपॉन में वी माइनस वन अपॉन में यू आता है, one upon V minus one upon U lens में, और मिरर में क्या आता है? प्लस आता है। तो ये लेंस सूत्र हो गया, दर्पण सूत्र। आप यहाँ भी देख सकते हो लेंस सूत्र में one upon F equal to one upon V minus one upon U, और दर्पण में one upon F equal to one upon U plus one upon V या one upon V plus one upon U हो जाए। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा नाइन्थ, लेंस की क्षमता के लिए सूत्र लिखिए। तो लेंस की क्षमता का क्या होता है? वन अपॉन में एफ। नेक्स्ट है दस, किसी गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर है तो उसकी फोकस दूरी क्या हो जाएगी? तो आर इक्वल टू हमारा क्या होता है? टू एफ होता है। ये इन दोनों का संबंध है, F equal to R upon में टू हो जाता है। नेक्स्ट हमारा इलेवन नंबर का, उस दर्पण का नाम बताइए जो बिंब का सीधा तथा आवर्धिक प्रतिबिंब बनाता है, तो वो कौन सा? अवतल दर्पण। नेक्स्ट है लेंस का सूत्र क्या है, तो ये तो हम ऊपर ही पढ़ चुके हैं कि one upon F equal to क्या होता है, वन अपॉन में V minus one upon U. उसके बाद में नेक्स्ट चैप्टर है हमारा आइस यानी मानव नेत्र का रंग बिरंगा संसार। तो इसका पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुन करके लिखिए। पहला हमारा सही विकल्प है निकट दृष्टि दोष का निवारण किया जाता है, तो ये किसके द्वारा किया जाता है? अवतल लेंस के प्रयोग करके किया जा सकता है। दूर दृष्टि दोष का निवारण कैसे किया जा सकता है, तो ये हमारा किससे किया जाएगा? निकट दृष्टि दोष का अवतल के कारण, और ये हमारा किया जाएगा उत्तल दर्पण के कारण। नेक्स्ट है उसके बाद में जरा दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को प्रयुक्त किया जाता है, तो इसको द्विफोकल लेंस वाला यूज़ किया जाता है, जिसके बीच में आपने देखा होगा कि अगर ये हमारा मान लो उसका एक ग्लास है एक आई पे लगाने के लिए, तो उसके बीच में यहाँ पे एक ऐसा सर्कल होता है या नीचे को ऐसा होता है, तो नीचे की फोकल लेंथ अलग होती है, ऊपर की अलग होती है। जिनकी एज ज़्यादा हो जाती है ज़्यादातर उनको लगता है। चौथा हमारा आकाश के नीले रंग का कारण होता है, तो आकाश का नीला रंग किसके कारण होता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। पांचवा तारे के टिमटिमाने का कारण है, तो तारे हमारे किस कारण से टिमटिमाते? तो ये वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। छठवां हमारा वर्ण विक्षेप होता है, तो वो वर्ण विक्षेप हमारा क्या होता है? तो ये प्रिज्म से होता है। सातवां हमारा वर्ण विक्षेप के दौरान सर्वाधिक विचलन होता है, तो ये सर्वाधिक कौन सा रंग विचलन होता है? बैंगनी रंग। आठवां हमारा कभी-कभी अधिक आयु के व्यक्ति के नेत्र का लेंस दूधिया तथा धुंधला हो जाता है, इस स्थिति को कहते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं? मोतियाबिंद। नेक्स्ट हमारा नाइन्थ, मानव नेत्र कार्य करता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? एक सूक्ष्मदर्शी की भांति काम करता है मानव नेत्र। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा दस, मानव नेत्र के जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम रेटिना या फिर क्या कहते हैं? दृष्टिपटल। नेक्स्ट है ग्यारहवां, सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी होती है, तो ये कितनी होती है? पच्चीस सेंटीमीटर। आप देख रहे होंगे कि एक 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 क्वेश्चन को दो दो तीन तीन बार इसमें दिया गया है, कहीं objective या कहीं ऐसे ही, तो ये क्वेश्चनों को आपको बार बार पढ़ना है, बार बार वीडियो देखोगे तो सुनने से ज़्यादा जल्दी याद हो जाता है, जिससे कि ये क्वेश्चन को घुमा फिरा करके कैसा भी पूछा जाए आपसे ये बन जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट हमारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला, नेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है की क्षमता कहलाती है, तो उसे क्या बोलते हैं? समंजन की क्षमता बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा स्वस्थ मानव नेत्र के लिए स्पष्ट दूरी की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? तो कितनी होती है? पच्चीस सेंटीमीटर। तीसरा हमारा दृष्टि दोष का निराकरण अवतल लेंस की सहायता से किया जाता है, तो कौन सी? निकट दृष्टि। नेक्स्ट है का निराकरण उत्तल से किया जाता है, तो उत्तल से किसको किया जाता है? दूर दृष्टि दोष को। नेक्स्ट है प्रिज्म के दो पार्श्व फलकों के बीच के कोण को हम कहते हैं, तो उसको प्रिज्म कोण कहते हैं। छठवां हमारा श्वेत प्रकाश का प्रिज्म द्वारा अपनी रंगों में विभक्त हो जाने की घटना को प्रकाश का कहते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं? वर्ण विच्छेद। सातवां है प्रकाश के के कारण आकाश का रंग नीला तथा सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य रक्ताभ प्रतीत होता है, तो किसके? प्रकीर्णन के कारण। आठवां हमारा प्रिज्म में आपाती किरण एवं निर्गत किरण के बीच का कोण है, तो वो क्या कहलाता है? विचलन कोण कहलाता है। अगला हमारा सत्य असत्य बताइए, तो इसमें हमारा पहला है निकट दृष्टि दोष का कारण नेत्र गोलक का संकुचित हो जाना है, तो ये कैसा है? असत्य है। दूसरा हमारा दूर दृष्टि दोष का कारण नेत्र गोलक का बड़ा हो जाना है, तो ये भी हमारा असत्य है। नेक्स्ट है प्रिज्म द्वारा प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है, तो ये हमारा कैसा है? सत्य। चौथा है तारे के टिमटिमाने का कारण प्रकाश का वायुमंडलीय अपवर्तन है, तो ये कैसा है? सत्य है। पांचवा हमारा प्रिज्म द्वारा बैंगनी रंग की प्रकाश किरण का विचलन सर्वाधिक होता है, तो ये हमारा कैसा है? पांचवा सत्य है। छठवां, मानव नेत्र में वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है, तो ये भी सत्य है, इसी को हम क्या बोलते हैं? दृष्टि पटल बोलते हैं। सातवां, मानव नेत्र में प्रकाश की एक पतली झिल्ली से होकर प्रवेश निकलता है जिसे कॉर्निया कहते हैं, तो ये भी हमारा कैसा सत्य है। उसके बाद में नेक्स्ट है उचित संबंध जोड़िए, तो इसका हमारा पहला तारों का टिमटिमाना, तो ये हमारा किसको मैच करेगा? वायुमंडलीय अपवर्तन को। नेक्स्ट है हमारा सेकंड टिंडल इफेक्ट, तो ये किसको मैच करेगा? प्रकीर्णन को। नेक्स्ट है वर्ण विक्षेपण, तो ये हमारा किसको मैच करेगा? प्रिज्म को। नेक्स्ट है दूरदृष्टि दोष, तो ये हमारा किसको मैच करेगा? उत्तल लेंस को। नेक्स्ट है निकट दृष्टि दोष, तो ये हमारा किसको मैच करेगा? अवतल लेंस को। उसके बाद में नेत्र गोलक, तो किसको मैच कर, ये नेत्र गोलक जो होता है उसका मतलब आ, क्या होता है? दो दशमलव तीन सेंटीमीटर का नेत्र गोलक हमारा होता है। उसके बाद में अगला है हमारा एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो इसका पहला क्वेश्चन है हमारा, मानव नेत्र सामान्यता का दूर बिंदु कितनी दूरी पर स्थित होता है? तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? अनंत दूरी पर भी स्थित होता है, ये अनंत दूरी तक का देख लेता। दूसरा है रेटिना से जुड़े दो तंतुओं के नाम लिखिए, तो इससे दृक कोश कोशिकाएं जुड़ी होती हैं। नेक्स्ट है हमारा आँख के रंगीन भाग को क्या कहते हैं? तो जो आँख का रंगीन भाग होता है उसको हम परितारिका कहते हैं। चौथा हमारा मानव नेत्र का कौन सा भाग नेत्र में प्रविष्ट होने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है? तो इसको कौन करती है? जो हमारी आँख की पुतली होती है वो नियंत्रित करती है। फिर पांचवा हमारा श्वेत प्रकाश के वर्णक में सात अवयवी रंगों का क्रम लिखिए, तो इसको हम क्या बोलते हैं? बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी एवं लाल, जिसको हम लोग विबग्योर से भी करते हैं, वी फॉर वॉयलेट, इंडिगो, फिर ब्लू, ग्रीन, येलो, ऑरेंज और रेड। नेक्स्ट है हमारा छठवां, मानव नेत्र के लिए निकट बिंदु की दूरी कितनी होती है? तो ये कितनी होती है? पच्चीस सेंटीमीटर। साथ में हमारा निकट दृष्टि दोष के कारण क्या है? तो ये नेत्र लेंस की वक्रता बढ़ जाना। फिर उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा दूर दृष्टि दोष का क्या कारण है? तो दूर दृष्टि दोष किसके कारण होता है? नेत्र लेंस की वक्रता कम हो जाना या फिर नेत्र गोलक का संकुलन हो जाना। उसके बाद में नेक्स्ट है नाइन्थ, जरा दृष्टि दोष का निवारण हेतु प्रयुक्त लेंस कौन सा है? तो ये हमारा कौन सा होता है? द्विफोकल लेंस है। दसवां हमारा नेत्र के समंजन क्षमता से क्या तात्पर्य है? तो नेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, समंजन क्षमता कहलाती है। ग्यारहवां हमारा दूरदृष्टि दोष के निवारण हेतु प्रयुक्त लेंस कौन सा है? तो ये कौन सा है? उत्तल लेंस। बारहवां है, एक व्यक्ति चश्मे में अवतल लेंस का प्रयोग करता है, उसे कौन सा दृष्टि दोष है? तो उसे कौन सा होगा? निकट दृष्टि दोष है।
तेरह है, अंतरिक्ष यात्रियों का आकाश कैसा दिखाई देता है? तो ये कैसे रंग का दिखाई देता है? काले रंग का दिखाई देता है। नेक्स्ट है चौदह, नेत्र लेंस की फोकस दूरी को कौन समंजित करता है? तो ये कौन करता है? पक्षाभ्य। इसके बाद में अगला चैप्टर है हमारा इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत। हम लोग जानते हैं कि हमारा तीस मार्क्स का objective आना है और अगर ये वीडियो को आप अच्छे से सुन लेते हो और ये आपको सारी चीज़ें याद हो जाती हैं तो आपके तीस में से तीस आ जाएंगे। नेक्स्ट हमारा पहला, विद्युत शक्ति का अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में मात्रक है, तो ये हमारा क्या है? विद्युत शक्ति का वॉट होता है। नेक्स्ट है, घरेलू विद्युत उपकरण में लगा सुरक्षा फ्यूज उस पदार्थ का बना होता है जिसका, तो जिसका हमारा क्या होता है? गलनांक कम हो तथा प्रतिरोध अधिक होता है। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा थर्ड, विभव का एसआई मात्रक होता है, तो विभव का एसआई मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है। अगला है हमारा धारा मापी यंत्र है, तो धारा मापी हमारा कैसा यंत्र है? तो ये होगा अमीटर जो है हमारा वो धारा मापी यंत्र है। नेक्स्ट हमारा विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक हमारा क्या होता है? एम्पियर होता है। छठवां हमारा विभवांतर मापन यंत्र है, तो विभवांतर हमारा कैसा है? तो ये हो जाएगा हमारा विभवांतर मापन यंत्र कौन है? वोल्टमीटर। उसके बाद में प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है, तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम। आठवां हमारा, यदि विभवांतर को वोल्ट में तथा धारा को एम्पियर में मापें तो शक्ति को हम किस में मापेंगे? तो शक्ति को हम किस में मापेंगे? वोल्ट एम्पियर में। नेक्स्ट है, विद्युत शक्ति का अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में मात्रक है, तो जो हमारी विद्युत शक्ति है इसको अंतर्राष्ट्रीय में वॉट में ही नापा जाता है। नेक्स्ट है, विभवांतर का मात्रक है, तो जो हमारा विभवांतर होता है उसका मात्रक क्या होता है? वोल्ट। ग्यारहवां है, निम्नलिखित में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? निम्न में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता? तो ये हो जाएगा हमारा पच्चीस वोल्ट। उसके बाद में नेक्स्ट है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला एस एक अश्व शक्ति होती है, तो एक अश्व शक्ति में सात सौ छियालीस वाट होते हैं। अश्व शक्ति भी हमारा पावर यानी शक्ति की एसआई यूनिट ही है। दूसरा हमारा धारावाही चालक तार में धारा का मान बढ़ाने पर का मान बढ़ जाता है, तो जैसे ही हम इसका मान बढ़ाते हैं तो क्या हो जाता है? प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, शुद्ध जल विद्युत का है, तो शुद्ध जल विद्युत का क्या है? कुचालक। जब उसमें लवण वगैरह मिलाए जाते हैं तब जा करके वो क्या हो जाता है? चालक हो जाता है। पांचवा हमारा ग्रेफाइट विद्युत का है, तो ग्रेफाइट हम लोग जानते हैं जो पेंसिल की टिप में लगा होता है वो कैसा होता है? सुचालक होता है। पांचवा हमारा एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध होता है, तो लगभग कितना होता है? शून्य के। छठवां हमारा विद्युत विभव का एसआई मात्रक है, तो विद्युत विभव का एसआई मात्रक क्या है? वोल्ट। सातवां विद्युत का एसआई मात्रक है, तो विद्युत का एसआई मात्रक क्या होता है हमारा? एम्पियर होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा थर्टीन चैप्टर, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव।
तो जो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव है, इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। घरेलू विद्युत परिपथ में सभी उपकरण संयोजित होते हैं। तो जो हमारा घरेलू विद्युत परिपथ होता है उसमें सभी उपकरण कैसे होते हैं? हमारे समांतर क्रम में होते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? समांतर क्रम। दूसरा, विद्युत धारा को यांत्रिक गतिज ऊर्जा में बदलने में युक्ति कहलाती है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? विद्युत मोटर बोलते हैं, जो हमारी विद्युत धारा को किसमें बदल देती है? गतिज ऊर्जा में बदल देती है। इसीलिए हमारी सब जगह पे क्या होती है? इलेक्ट्रिसिटी से गतिज ऊर्जा में बदलने के लिए मोटर लगी होती है। तीसरा, अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित यंत्र नहीं है। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? धारावाही परिनालिका है। नहीं, अन्योन्य प्रेरण पे कौन सी नहीं है, ये तो इसका हो जाएगा धारामापी। चौथा हमारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति है। तो जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो वो हो जाएगा हमारा विद्युत जनरेटर यानी विद्युत जनित्र। उसके बाद में नेक्स्ट है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम को प्रतिपादित थे, तो इसको किसने प्रतिपादित किया? तो वो है फैराडे। उसके बाद में नेक्स्ट है, विद्युत रोधी तारों से बनी कुंडली को रखने पर कुंडली में विद्युत धारा उत्पन्न होती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? गतिशील चुंबक के पास। साथ में हमारा विद्युत मोटर किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो जो विद्युत मोटर है वो हमारा किस पे करती है? फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम पे काम करती है। उसके बाद में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसका हमारा पहला क्वेश्चन है, विद्युत धारावाही तार एक की भांति व्यवहार करता है। तो ये किसकी भांति काम करता है? चुंबक की भांति। दूसरा, चुंबकीय क्षेत्र का निरूपण द्वारा किया जाता है। तो ये क्षेत्र रेखाओं या फिर चुंबकीय बल रेखाओं द्वारा निरूपित किया जाता है। तीसरा, धारावाही चालक तार से संबंध चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने हेतु नियम प्रयुक्त किया गया है। तो कौन सा नियम दिया गया? दक्षिण हाथ का अंगूठे का नियम। चौथा हमारा पास पास लिपटे विद्युत रोधी तांबे के तार की बेलन की आकृति की अनेक फेरों वाली कुंडली को कहते हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? परिनालिका या फिर इसी को इंग्लिश में सोलेनॉइड बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा धारावाही चालक पर चुंबकीय क्षेत्र में लगने वाले बल की दिशा के नियम द्वारा ज्ञात की जाती है। तो ये किसके द्वारा किया जाता है? फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम द्वारा किया जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट है, आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है, ठीक है, ताकि आपको और भी ऐसी वीडियोस वगैरह मिलती रहें जिससे कि आपके टेंथ क्लास में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, आसानी से सब कुछ हो जाए। क्योंकि केवल objective ही कर लेने पर हम pass हो जाएंगे। तो आपको objective तो कर ही लेना है, पर objective के ही भरोसे नहीं रहना, आपको और भी तैयारी करनी है।
नेक्स्ट है हमारा सिक्स, वह युक्ति जो परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह को उत्क्रमित कर देती है उसे कहते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, दिक् परिवर्तन कहते हैं। नेक्स्ट है सातवां, किसी परिपथ में धारा के संसूचक के लिए प्रयुक्त उपकरण कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है, गैल्वेनोमीटर। आठवां हमारा विद्युतमय तार में रंग का विद्युत रोधी आवरण होता है, तो कौन से, लाल रंग का होता है। नेक्स्ट है उदासीन तार में रंग का विद्युत रोधी आवरण होता है, तो इसमें कौन सा होता है, काले रंग का। नेक्स्ट है अतिभारण तथा लघु पथन में विद्युत परिपथ की सुरक्षा के लिए प्रयुक्त करते हैं, तो ये क्या है, फ्यूज तार। नेक्स्ट है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद, तो ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं चुंबक क्षेत्र को बताती हैं, और अगर वो दोनों प्रतिच्छेद करेंगे इसका मतलब उन दोनों का मान एक जैसा है, जबकि ऐसा कभी होता नहीं। नेक्स्ट है किसी तार का प्रतिरोध उसके परिच्छेद के होता है, तो कैसा होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। उसके बाद में अगला है सत्य सत्य, तो पहला है हमारा परिपथ में लघु पथन में धारा का मान अचानक बहुत अधिक हो जाता है, तो ये कैसा सत्य है। दूसरा हमारा अतिभारण व लघु पथन से बचने के लिए फ्यूज तार का प्रयोग किया जाता है, तो ये सत्य है। नेक्स्ट है विद्युत जनित्र धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित युक्ति है, तो यह सत्य है। नेक्स्ट है प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम का प्रयोग किया जाता है, तो ये भी कैसा है, असत्य है। नेक्स्ट है विद्युत मोटर का धारा के चुंबकीय प्रभाव को पर आधारित युक्ति है, तो ये हमारा कैसा है, सत्य है। नेक्स्ट है किसी परिनालिका के भीतर एक समान चुंबकीय क्षेत्र होता है, तो ये भी कैसा है, सत्य है। उसके बाद में है कि उचित संबंध जोड़िए, तो पहला हमारा चुंबकीय फ्लक्स, तो जो हमारा चुंबकीय फ्लक्स है वो हमारा किसको जा करके मिलेगा, तो चुंबकीय फ्लक्स की एसआई यूनिट होती है हमारी वेबर। नेक्स्ट है चुंबकीय क्षेत्र, तो चुंबकीय क्षेत्र की यूनिट होती है हमारी वेबर पर मीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है थर्ड अन्योन्यन प्रेरण, तो इसकी एसआई यूनिट होती है हेनरी। नेक्स्ट है प्रेरित विद्युत वाहक बल, तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की होती है वोल्ट। नेक्स्ट है प्रेरित धारा, तो जो धारा होती है उसकी होती है एम्पियर। नेक्स्ट है घरेलू विद्युत परिपथ, जो हमारा घरेलू विद्युत परिपथ होता है वो हमेशा समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। नेक्स्ट है काला तार, तो जो हमारा काला तार होता है उसमें हमारा कौन सा जाता है करंट, तो ये हमारा उदासीन तार होता है, इसमें करंट नहीं जाता है। लाल तार में हमारा क्या जाता है, तो लाल में हमारा जाता है जो धनात्मक तार होता है वो हमारा कौन सा होता है, लाल तार। नेक्स्ट हमारा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मापन, तो जो हमारी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है इसको हम लोग किससे नापते हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा ऑस्ट्रेट। नेक्स्ट है चुंबकीय पदार्थ, तो ये कौन सा है, लोहा।
उसके बाद में अगला है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो पहला क्वेश्चन है, विद्युत धारा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाले यंत्र का नाम बताइए। तो इसका यंत्र का नाम क्या होता है? मोटर होता है हमारा। नेक्स्ट है सेकंड, विद्युत परिपथ की सुरक्षा के लिए प्रयुक्त युक्ति का नाम लिखिए। तो ये कौन सी होती है? फ्यूज तार। तीसरा है, चुंबक और कुंडली के मध्य सापेक्षिक गति के कारण कुंडली में उत्पन्न विद्युत धारा कहलाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रेरित विद्युत धारा। चौथा है, घरों में प्रयुक्त होने वाली प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति होती है। तो इसका आंसर हमारा क्या है? कितनी होती है? पचास हर्ट्ज की होती है। पांचवा है हमारा, पंखा फ्रिज आदि चलाने के लिए किस प्रकार की धारा उपयोग में लाई जाती है? तो इसमें हमारी कौन सी लाई जाती है? अल्टरनेटिंग करंट या फिर प्रत्यावर्ती धारा लाई जाती है। नेक्स्ट है, घरेलू परिपथ में किस प्रकार की धारा प्रयुक्त होती है? तो ये भी अल्टरनेटिंग करंट होता है, ठीक है, यानी एसी होता है। उसके बाद में अगला है हमारा, यांत्रिक ऊर्जा को दिष्ट धारा यानी डीसी में बदलने वाला उपकरण कहलाता है। तो ऐसे उपकरण को हम लोग क्या बोलते हैं? दिष्ट धारा जनित्र बोलते हैं। नेक्स्ट है, विद्युत घंटी में किस प्रकार का चुंबक का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें विद्युत चुंबकीय यानी अस्थायी चुंबक का किया जाता है। नेक्स्ट है नाइन, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने वाले स्रोतों के नाम लिखिए। तो ये कौन सा है हमारा? छड़ चुंबक या फिर धारावाही चालक। नेक्स्ट है हमारा दसवां, चुंबक के कितने ध्रुव होते हैं? तो चुंबक के कितने होते हैं? दो ध्रुव होते हैं। उसके बाद में चौदहवां चैप्टर हमारा हटा दिया गया है, तो ये अभी हमें नहीं पढ़ना है। इस साल वाले दो हज़ार जो बाईस तेईस वाला सेशन है वो हटा दिया गया है। तो अभी हम कौन सा देख रहे हैं? पंद्रह। पंद्रह है हमारा अवर एनवायरनमेंट यानी पर्यावरण। तो इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है आ, सही विकल्प, ओजोन परत को छिद्र करने वाले कारक हैं। तो ओजोन परत में किसके? एरोसोल के द्वारा छिद्र हो रहा है। नेक्स्ट है हमारा अपघटक के रूप में कार्य करता है, तो अपघटक के रूप में कौन करता है? जीवाणु। नेक्स्ट है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का सूत्र, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण भी ओजोन में छेद हो रहा है और एरोसोल के कारण भी हो रहा है। नेक्स्ट है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का सूत्र है, तो ये C C L two F two है। नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो अगला है हमारा जीवाणु और कवक जैसे सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। तो जो हमारे जीवाणु और कवक होते हैं ये हमारे कैसे? अपमार्जक। दूसरा, वर्षा के पानी को एकत्रित करना व इसे उपयोग में लाना कहलाता है, तो इसे हम बोलते हैं वर्षा जल संग्रह। तीसरा, विश्व पर्यावरण दिवस को मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है? पाँच जून। चौथा हमारा अजैव निम्नीकरण पदार्थ सामान्यतः होते हैं, तो कैसे होते हैं? अक्रिय। नेक्स्ट है हमारा पांचवा, विभिन्न जैविक स्तरों पर भाग लेने वाले जीवों की एक ऐसी श्रृंखला जिसमें एक जीव दूसरे जीव को अपना आहार बनाता है कहलाती है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? आहार श्रृंखला बोलते हैं। छठवां हमारा कचरे का निपटान एक गंभीर समस्या है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये पर्यावरणीय गंभीर समस्या है।
नेक्स्ट है ओजोन यानी ओ थ्री के अणु ऑक्सीजन के परमाणुओं से मिलकर के बनते हैं, तो नाम से ही समझ में आ रहा ओ थ्री, तो इसमें कितने परमाणु हैं, तीन है। नेक्स्ट है मनुष्य जीव, तो ये कैसा होता है, सर्वाहारी होता है। नाइन्थ है एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में ऊर्जा का भाग क्या होता है, घटते जाता है। नेक्स्ट है मैं ऊर्जा प्रवाह एक ही दिशा में होता है, तो जो परितंत्र होता है उसमें ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। अगला हमारा सत्य सत्य, तो ये हमारा सभी हरे पौधे एवं नीले हरित शैवाल उपभोक्ता कहलाते हैं, तो ये कैसा है, असत्य है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है हमारा सेकंड वाला, उत्पादन सूर्य प्रकाश के उपयोग से प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, तो ये हमारा कैसा है, सत्य है। तीसरा हमारा आहार श्रृंखला में प्रत्येक स्तर पर उपलब्ध कार्बनिक पदार्थों की मात्रा का औसत दस प्रतिशत ही उपभोग के अगले स्तर तक पहुंचता है, तो ये सत्य है। चौथा, ओजोन परत के द्वारा अवरक्त किरणें अवशोषित की जाती हैं, तो ये कैसा है, हमारा असत्य है। नेक्स्ट ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण ओजोन परत के क्षय होना है, तो ये हमारा कैसा है, असत्य है। उसके बाद में अगला है हमारा उचित संबंध जोड़ियाँ बनाइए, तो पहला है हमारा ओजोन परत, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, परावैगनी विकिरण। नेक्स्ट है ग्रीन हाउस इफेक्ट, तो ये क्या है हमारा जल बाष्पन। उसके बाद में 80 डेसिबल, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ये ध्वनि प्रदूषण के लिए बाउंड्री है अस्सी डेसिबल। नेक्स्ट है एस ओ टू और एस ओ थ्री, तो इसका हमारा क्या हो जाएगा, ये अम्लीय वर्षा में होते हैं S O two S O four. पांचवा हमारा एरोसोल, तो जो हमारा एरोसोल होता है ये हमारा क्या है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, जिसके कारण हमारा क्या होता है, ओजोन परत का क्षरण होता है। नेक्स्ट है विषम पोषण, तो ये कौन सा है हमारा हिरण। उसके बाद में अगला है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला हमारा खनन के पश्चात खदान के आसपास पड़ा रहने वाला व्यर्थ सामान क्या कहलाता है, तो क्या कहलाता है, खनन अपशिष्ट। दूसरा हमारा सिरदर्द, चिड़चिड़ापन एवं श्रव्य क्षमता कम होने किस कारण से होता है, तो ये ध्वनि प्रदूषण के कारण। तीसरा है वायु जल भूमि में अनावश्यक हानिकारक पदार्थों को मिलना क्या कहलाता है, तो कहलाता है प्रदूषण। चौथा है वे प्रदूषक जो सूक्ष्म जीव द्वारा अपघटित नहीं होते कहलाते, तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, अजैविक निम्नीकरण। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा पांचवा, पदा पर्वतों की चट्टानें प्राकृतिक या मानवीय कारणों से चटक जाती हैं और गुरुत्वाकर्षण बल के कारण धराशायी हो जाती हैं, इसे क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग भूस्खलन कहते हैं। छठवां जैव निम्नीकरण पदार्थ क्या है, तो वे पदार्थ जो सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित हो जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, जैव निम्नीकरण पदार्थ कहते हैं। सातवां है हमारा जैव आवर्धन क्या है, तो अजैविक निम्नीकरण कृषि रासायनिक का खाद्य श्रृंखला में प्रवेश करने पर पोषी स्तरों का क्रमशः संग्रहित होने न ही जैव आवर्धन कहलाता है। आठवां है आहार श्रृंखला क्या है, तो विभिन्न जैविक स्तरों पर भाग लेने वाले जीवों की एक ऐसी श्रृंखला जिसमें एक जीव दूसरे को अपना आहार बना लेता है उसे हम क्या कहते हैं, आहार श्रृंखला।
सी एफ सी क्या है? तो ये हमारा क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। नेक्स्ट है रेफ्रिजरेटर यानी शीतलन तथा अग्निशमन में उपयोग कार्बन का नाम लिखिए, तो इसमें क्या होता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन यूज होता है। ग्यारहवां हमारा पौधे अपना भोजन किस प्रक्रिया द्वारा बनाते हैं? तो पौधे किस द्वारा बनाते हैं? प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो ये हमारा क्या था, सारे इसमें हमारे चैप्टर हो गए जितने हमसे पूछे जाने हैं, और बाकी का 16 चैप्टर हमारा हट गया है। इसमें हमने बोर्ड के भी ऑब्जेक्टिव शामिल किए हैं, तो 2019 वाला जो हमारा बोर्ड का पेपर है वो भी हम लोग देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। तो 19, 20, 21, 22 वाले फटाफट देख लेते हैं। तो पहला हमारा, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच मान क्या होता है? तो इसका पीएच मान क्या हो जाएगा? 10। मनुष्य में वृक्क एवं तंत्र का भाग है वह है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? उत्सर्जन। नेक्स्ट, मानव नेत्र के जिस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वह है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? दृष्टिपटल या जिसको हम लोग रेटिना बोलते हैं। चौथा, विद्युत धारा का एसआई मात्रक है, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक हमारा क्या होता है? विद्युत धारा का एम्पियर होता है। नेक्स्ट हमारा निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? तो घास, बकरी और मानव। उसके बाद में नेक्स्ट है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। वे अभिक्रियाएं जिनमें उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है उसे अभिक्रिया कहते हैं, तो उसे हम ऊष्माक्षेपी बोलते हैं। और आधुनिक आवर्त सारणी में समूह है, तो ये हमारा कितना अठारह। नेक्स्ट है, मेंडल ने के नियम को प्रतिपादित किया, तो अनुवांशिकी को। नेक्स्ट है, सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी कितनी होती है? पच्चीस सेंटीमीटर। एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर तक ऊर्जा का स्थानांतरण कितने प्रतिशत होता है? दस प्रतिशत। नेक्स्ट है हमारा सोडियम, तो सोडियम हमारा क्या है? अतिक्रियाशील अभिक्रिया मतलब अतिक्रियाशील धातु है। नेफ्रॉन हमारा क्या है? तो नेफ्रॉन हमारा वृक्क की संरचनात्मक इकाई है। अंतःस्रावी ग्रंथि हमारी कौन सी है? तो ये हमारी हार्मोन्स। नेक्स्ट है हमारा समजात अंग कौन से हैं? तो समजात अंग हमारा कौन सा है? हमारे हाथ एवं कुत्ते के अग्रपाद जो हैं वो समझाते हैं। विभवांतर का मापन, तो विभवांतर का मापन किसमें किया जाता है? वोल्टमीटर में। उसके बाद में एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? सात। दूसरा है हमारा हरे पौधे की पत्तियों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम लिखिए, तो ये कौन सा है? पर्णहरित और या फिर क्लोरोफिल भी हम बोल सकते हैं। नेक्स्ट है, मनुष्य में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो घेंघा। नेक्स्ट है, दो जीवाश्म ईंधन के नाम लिखिए, तो कोयला और पेट्रोलियम जो जीव जंतुओं के मरने के बाद बनते हैं। उसके बाद में दर्पण सूत्र, तो दर्पण सूत्र हमारा क्या होता है? वन अपॉन में F equal to one upon V plus one upon U.
उसके बाद में हमारा 2020 वाला board paper, इसमें केवल हम लोग objective objective ही देख रहे हैं। तो पहला हमारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, क्षैतिज पंक्ति को हम कहते हैं। ये एक्चुअल में पाँचवें चैप्टर से क्वेश्चन है और पांचवा हमारा हट गया है, तो इसे हम आवृत कहते हैं। दूसरा हमारा अपशिष्ट पदार्थों का शरीर से बाहर निकलना क्या कहलाता है, तो ये उत्सर्जन कहलाता है। तीसरा है विकासशील दृष्टि से हमारी अधिक समानता से है, तो ये चीन के विद्यार्थियों से है। चौथा है विद्युत विभव का ऐसा ही मात्रक होता है, तो ये वोल्ट होता है। पांचवा है कचरे का निपटान एक गंभीर समस्या है, तो ये किसका, पर्यावरण का। इसके बाद में सही विकल्प चुन करके लिखिए। तो पहला हमारा द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु, तो पारा यानी मरकरी। दूसरा हमारा पादप में जाइलम उत्तरदायी होता है, तो ये दो वर्ड का याद रखना, जाइलम जल को ले जाता है और फ्लोएम फूड को ले जाता है। तो पादप में जाइलम उत्तरदायी है, तो जाइलम किसके लिए उत्तरदायी होगा, जल के वहन के लिए। तीसरा मास्टर ग्लैंड का नाम लिखिए, तो जो मास्टर ग्रंथि है ये हमारी कौन सी है, पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि है। उसके बाद में नेक्स्ट है चौथा, लेंस की क्षमता का ऐसा ही मात्रक, तो इसका क्या होता है, डायोप्टर। नेक्स्ट है सामान्य दृष्टि के बहस के लिए सुस्पष्ट दूरी की अल्पतम दूरी कितनी होती है, तो ये होती है 25 सेंटीमीटर। ये यूनिट याद रखना 25 सेंटीमीटर। उसके बाद में नेक्स्ट है इसका सही जोड़ी बनाइए। तो पहला हमारा सिरका, तो सिरका कौन सा है, एसिटिक अम्ल होता है। नेक्स्ट है हमारा मादा, तो जो मादा होता है हमारा ये हो जाएगा एस्ट्रोजन ग्लैंड, जो हमारा एस्ट्रोजन हार्मोन्स होता है वो मादा में रिलीज होता है। नेक्स्ट है लिंग गुणसूत्र, तो लिंग गुणसूत्र का हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा लिंग को निर्धारण करता है। चौथा हमारा नेत्र गोलक, तो ये कितना होता है, 2.3 सेंटीमीटर का। नेक्स्ट है गंगा सफाई योजना, तो गंगा सफाई योजना हमारी कब से हुई, 1985 यानी 1985 से। इसके बाद में एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर लिखिए। ऐसी अभिक्रिया का नाम लिखिए जिसमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, दोहरी विस्थापन प्रतिक्रिया या फिर द्विविस्थापन अभिक्रिया बोलते हैं। नेक्स्ट है शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, तो कितना होता है, 7। तीसरा है वायु की अनुपस्थिति में होने वाले श्वसन का नाम लिखिए, तो इसको अनॉक्सी श्वसन या फिर अवायवीय श्वसन बोलते हैं। नेक्स्ट है विद्युत आवेश का मात्रक है, तो इसका मात्रक क्या है, कूलाम। पांचवा है रेफ्रिजरेटर यानी शीतलन और अग्निशयन में उपयोग होने वाली कार्बन का नाम क्या है, तो इसको हम बोलते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड यानी सी सी एल फोर। उसके बाद में नेक्स्ट है बोर्ड प्रश्न पत्र 2021 वाला है, तो इसमें कोई विलयन अंडे के पिसे हुए कवक से अभिक्रिया करके एक गैस उत्पन्न करता है जो चूने के पानी को दूधिया कर देती है, तो इस विलयन में क्या होगा। तो अगर ऐसा हो जाता है तो ये हमारा विलयन कैसा होगा, तो ये हमारा एच सी एल होगा, क्योंकि एच सी एल को ही जैसे हम सी ओ टू को मिलाते हैं तो उसका कलर क्या हो जाता है, दूधिया हो जाता है।
उसके बाद में नेक्स्ट है, एथेन का आणविक सूत्र क्या है? तो इस, नहीं, एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, इसमें है तो इसमें सात संयोजी बंध होते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा तीसरा, आवर्त सारणी में बाईं से दाईं ओर जाने पर प्रवृत्ति के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? परमाणु आसानी से इलेक्ट्रॉनों का त्याग कर देते हैं। नेक्स्ट है चौथा, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपण नहीं करता है? तो विद्युत शक्ति को इसमें से कौन सा निरूपण नहीं करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आई आर स्क्वायर. बाकी का पी बराबर होता है आई स्क्वायर आर और पी बराबर होता है वी आई और पी बराबर ही होता है वी स्क्वायर अपॉन में आर. उसके बाद में अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन किसी लंबे विद्युत धारावाही तार के निकट चुंबकीय क्षेत्र का सही वर्णन करता है? तो चुंबकीय क्षेत्र हमारे कैसे होते हैं? समान केंद्रीय क्षेत्र रेखाओं का केंद्र तार है। नेक्स्ट रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसमें हमारा पहला रिक्त स्थान है अम्ल एवं क्षारक एक दूसरे को उदासीन करके लवण एवं जल का निर्माण करते हैं। दूसरा हमारा किसी गोलीय दर्पण का फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या से कैसी होती है? आधी होती है। तीसरा है विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? एम्पियर। चौथा है वह युक्ति जो परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह को उत्क्रमित कर देती है उसे हम क्या बोलते हैं? द्विक परिवर्तक बोलते हैं। पांचवा हमारा ओजोन यानी ओ थ्री के अणु ऑक्सीजन के परमाणुओं से मिलकर बनते हैं, तो कितने? तीन। उसके बाद में सही जोड़ी, तो इसमें हमारा पहला है स्फाइगोमानोमीटर, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ये रक्तदाब को नापता है। दूसरा हमारा ब्रक, तो ब्रक हमारा क्या करता है? उत्सर्जन के काम पे छानने का काम करता है। तीसरा हमारा धूम्रता, धूम्रपान, तो ये फेफड़ों में कैंसर कर देता है। और नेक्स्ट है रंध्र, तो रंध्र हमारा क्या करता है? गैसों का आदान प्रदान करता है। और क्लोरोफिल, तो क्लोरोफिल से हमारा क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण होता है। उसके बाद में एक वाक्य और एक शब्द में उत्तर लिखिए। तो ऐसी रासायनिक अभिक्रिया का नाम लिखिए जिसमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है, तो द्विविस्थापन कहलाते हैं। शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। अनुवांशिक के जनन ग्रेग जॉन मेंडल थे। दर्पण का सूत्र वन अपॉन में F equal to one upon V plus one upon U होता है। सी एफ सी क्लोरोफ्लोरो कार्बन कहलाता है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा 2022 का board paper, और ये हमारा लास्ट ईयर का है। तो 2022 का board paper, ये लास्ट ईयर तक board paper 80 मार्क्स के थे, अब इस बार से कितने का हो? सत्तर, सॉरी पचहत्तर मार्क्स का आएगा। तो इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है? तो क्या होता है? हाइड्रोजन गैस और आयरन क्लोराइड बनता है। दूसरा, सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सी है? तो वैसे तो सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु पोटेशियम है, पर इनके चारों objective में देखा जाए तो क्या है? सोडियम है। नेक्स्ट है, मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन किसमें होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ईस्ट।
चौथा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मानव के मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा शुक्रवाहिनी। पांचवा है, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक, तो वो क्या है? डायोप्टर। छठवां हमारा मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं तो वो क्या कहलाती है? दृष्टिपटल। सातवां हमारा अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, तो इसका आंसर हमारा क्या आ जाएगा? पक्षाभि द्वारा। नेक्स्ट है जीवाश्म ईंधन है, तो जीवाश्म ईंधन क्या है? कोयला और पेट्रोलियम जो होता है वो हमारा जीवाश्म ईंधन है। उसके बाद में नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। न्यूलैंड ने का नियम दिया, तो न्यूलैंड ने ऑक्टेड यानी अष्टक का रूल दिया था। मछली के हृदय में केवल दो कोष्ठक होते हैं। हरे पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। नेक्स्ट है वायवीय श्वसन की उपस्थिति में होता है, तो वायवीय ऑक्सीजन की में होता है और अवायवीय ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। पांचवा क्रिया मेडुला द्वारा नियंत्रित होती है, तो प्रतिवर्ती क्रिया किसके द्वारा होती है? मेडुला द्वारा नियंत्रित होती है। छठवां है नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन को कहते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं? निषेचन। सातवां है विद्युत धारा का ऐसा ही मात्रक है, तो क्या है? एम्पियर। आठवां है मैं ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है, तो किसका? पारितंत्र का। उसके बाद में जोड़ी मिलाइए, तो इसमें हमारा पहला साधारण नमक, तो जो हमारा साधारण नमक होता है वो हमारा क्या होता है? साधारण नमक का सूत्र, तो NaCl हमारा साधारण नमक। आयोडीन अधातु तत्व, तो आयोडीन अधातु तत्व का हमारा क्या हो जाएगा? ये आयोडीन होता है वो ऐसी एक अधातु है जो चमकीली होती है, जबकि अधातु में चमक नहीं होती है। तीसरा हमारा मिश्र धातु, तो मिश्र धातु का हमारा एग्जाम जो कांसा है हमारा वो मिश्र धातु है। नेक्स्ट है हमारा पलकों का झपकना, तो ये कैसी है? प्रतिवर्ती क्रिया। नेक्स्ट है हाइड्रा में प्रजनन, तो जो हाइड्रा है इसमें हमारा प्रजनन मुकुलन के कारण होता है। नेक्स्ट है अनुवांशिक पदार्थ, तो अनुवांशिक पदार्थ हमारा डीएनए के कारण होता है। नेक्स्ट है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक, तो ये क्या होता है? ऑस्टेड। उसके बाद में लास्ट है चुंबकीय पदार्थ, तो चुंबकीय पदार्थ हमारा कौन सा है? लोहा है। उसके बाद में एक वाक्य में उत्तर दीजिए, तो पहला है हमारा अम्लीय विलयन के पीएच का मान लिखिए, तो ये क्या होता है? सात से कम होता है। नेक्स्ट है दो या दो से अधिक धातुओं से समांगी मिश्रण को क्या कहते हैं? तो इसे मिश्र धातु कहते हैं। नेक्स्ट है दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? तो इसे स्नैप्स कहते हैं। नेक्स्ट है रजोधर्म की अवधि कितने दिन की होती है? तो ये चार से पाँच दिन की होती है। पांचवें अनुवांशिकी के जनक का नाम लिखिए, तो वो थे ग्रेग जॉन मेंडल। नेक्स्ट है लेंस का सूत्र, तो लेंस का सूत्र one upon F equal to क्या होता है? वन अपॉन में V minus one upon U. Mirror में प्लस होता है और लेंस में माइनस। विद्युत परिपथ का क्या अर्थ है? तो इसका आंसर हो जाएगा किसी विद्युत धारा के सतत बंद परिपथ को हम क्या बोलते हैं? विद्युत परिपथ। चुंबक के कितने ध्रुव होते हैं? तो ये दो ध्रुव होते हैं। ठीक है, तो ये हमारा पूरा का पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा और वेबसाइट पे भी मिल जाएगा। ठीक है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट में ये हमारा साइंस के सब्जेक्ट में मिल जाएगा। साइंस ने विज्ञान देख लेना दसवीं का, वहाँ पे मिल जाएगा।
ये हमारा यूट्यूब चैनल है, तो आपको यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लेना है। इस पर अभी 10.5 के सब्सक्राइबर हैं, देखते हैं लास्ट में कितने रहते हैं। तो आप प्लेलिस्ट में से जा कर के ये सारा कुछ देख सकते हो, ठीक है। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपको हमारी वीडियो देखती रहनी है और यूट्यूब पे यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लेना, और जब भी आप वेबसाइट पे जाओ तो आ, हमारे लिए कंट्रीब्यूशन का ध्यान रखना। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में अगले सब्जेक्ट के साथ। जिस भी सब्जेक्ट का चाहिए हो आप हमें कमेंट करके बता देना, और जो भी ज़रूरत हो वो भी कमेंट करके बता देना, ताकि हम आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर सकें, तो आपके बोर्ड में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आ सकें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, bye, take care. किसी भी नाइन्थ क्लास से लगा करके ट्वेल्थ क्लास तक के जो भी आपके स्टडी मटेरियल हैं, इन सबको आप अगर आपको कुछ भी चाहिए हो, जैसे आईएमपी क्वेश्चन वगैरह ये सब, तो आप क्या करोगे कि गूगल में जा कर के सर्च करना ballast COACHING CLASSES, स्पेलिंग आप देख लेना B A L L A S T और फिर COACHING CLASSES। जैसे ही आप सर्च करोगे और इसको आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल कराओगे तो आपको कहीं ना कहीं यहीं पे मिल जाएगा ballast C C dot in करके। तो ये हमारा है ballast C C dot in, जो ये ballast COACHING CLASSES है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर आ जाओगे। तो ये हमारी वेबसाइट होगी, इसको आपको ऊपर को स्क्रॉल कराना है। ये हर बार हमने आपको दिखाया हुआ है कि आ, ये पोर्शन आप देख लेना कि आप वेबसाइट पे आ गए हो, और सबसे नीचे आ जाना है लास्ट में। जैसे आप फुटर में आओगे तो ये इधर आपके सब्जेक्ट दे करके रखें। ये नाइन्थ क्लास की पूरी सीरीज़ है, ये टेंथ क्लास की पूरी सीरीज़ है, और नीचे आओगे तो ये वाले एलेवेंथ क्लास के और ये वाले ट्वेल्थ क्लास के। तो जो भी आपको सब्जेक्ट चाहिए हो, जैसे आपको टेंथ का साइंस चाहिए, साइंस मतलब अगर इंग्लिश में चाहिए तो आप टेंथ साइंस पे जाओगे, और हिंदी में चाहिए तो आप 10th vigyan पे जाओगे। तो अभी हम लोग विज्ञान पे क्लिक करते हैं। जैसे ही हम करेंगे तो उसके बाद में हमारा एक नया पेज खुलेगा, जैसे ये वाला खुल रहा है। तो ये हमारा दसवीं का आ, hindi medium का विज्ञान है। इसको आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल कराते जाना है। जैसे ही आप स्क्रॉल कराते हुए जाओगे तो यहाँ पे आपके मॉक टेस्ट हैं, ये मॉक टेस्ट भी आप दे सकते हो, पर मॉक टेस्ट के लिए इस पर रजिस्ट्रेशन होगा, वो भी आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो ये आप दे सकते हो। अब जैसे ही स्टडी मटेरियल पे क्लिक करोगे तो ये आपका स्टडी मटेरियल खुल जाएगा। इस वेबसाइट पे आपको एन सी ई आर टी की बुक्स, जितना सिलेबस रिड्यूस किया गया वो, लास्ट ईयर के सारे पेपर, topper की exam copy, model paper, question bank और आईएमपी क्वेश्चन, ये सब, और परीक्षा बोध की वीडियोस वगैरह, ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो जो भी आपको चाहिए हो आप यहाँ से ले सकते हो। जैसे अभी मैं आईएमपी क्वेश्चनों पे जाता हूँ, तो जैसे आईएमपी क्वेश्चनों पे जाऊँगा तो मैंने objective की वीडियो आपको दे करके रखी है, बाकी के क्वेश्चन आपको यहाँ दे करके रखें कि mp board के आईएमपी क्वेश्चन दसवीं के लिए दो हज़ार बाईस तेईस वाले सेशन के लिए कम किया गया सिलेबस नहीं है, तो ये दो दो मार्क्स के लिए आईएमपी क्वेश्चन है, ये तीन तीन मार्क्स के लिए हैं। तो ऐसा करके ये सारे इसमें आईएमपी क्वेश्चन दे करके रखें। और भी जो भी आपको चाहिए हो मैंने आगे आपको बता दिया, वहाँ से आप देख लेना।
ठीक है, तो जब भी ये वेबसाइट पे ध्यान आओ तो आप हमारे कंट्रीब्यूशन के लिए थोड़ा सा ध्यान रखना।